Hello everyone, this is Ashutosh Chaturvedi. I cracked IIT JEE in 99 and I am BTech from IIT BHU। और आज के इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं numericals on circular motion for JEE Advanced. So let's get started. तो यार सवाल समझें, सवाल नंबर वन में क्या बोलता है, पार्टिकल की जो angular velocity है as a function of angular displacement अपने को गिवन है, ठीक है। ओमेगा बराबर omega naught minus k theta, omega naught है, के ये सब कॉन्स्टेंट्स हैं, ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी है, थीटा एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है। क्या पूछ रहा है, find out angular displacement as a function of time, theta as a function of time निकालना है। क्या, theta as a function of समय निकालना है। देख, अगर एंगुलर वेलोसिटी कांस्टेंट होती और फिर थीटा पूछता तो डायरेक्टली एक लाइन में चिपका देते, ओमेगा बराबर delta theta upon delta T से। किसी भी टी टाइम में अगर थीटा पूछता तो थीटा डायरेक्टली हो जाता है क्या, थीटा बराबर omega into T, right. But ये क्या है, एडवांस लेवल है <laughs> है ना। तो उसने यार वेरिएबल एंगुलर वेलोसिटी दे रखी है। ओमेगा हो सकता है टाइम का फंक्शन होता, हो सकता है ओमेगा थीटा का फंक्शन होता, ऐसा है। दोनों में सेम अप्रोच रहेगी। अगर तो ओमेगा कांस्टेंट होता और थीटा पूछता तो डायरेक्टली यहाँ से चिपका देता, थीटा बराबर ओमेगा इंटू टी। बट यार ये है ना एडवांस लेवल का सवाल है, तो वेरिएबल है तो इंटीग्रेट करके निकालना पड़ेगा, है ना। देखो जहाँ ओमेगा देख रहा है ना, <clears throat> डी थीटा बाई टी चिपका, क्या angular velocity is defined as rate of change of angular displacement with respect to time. Theta के टर्म्स एक साइड, टी के टर्म दूसरे साइड, और शुरू हो जाए इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन, ठीक है। आ जाओ, थीटा के टर्म्स एक साइड, टी के टर्म दूसरी साइड, इसको इधर ले गया, इसको इधर ले गया, और दोनों साइड से इंटीग्रेशन घुमा, क्या घुमाएँगे, इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन। यहाँ पे टाइम के लिमिट्स पड़ेंगे, यहाँ पे थीटा के लिमिट्स पड़ेंगे, है ना। लिमिट सुनना इधर देख, क्या लिमिट सबको चमकी, आवाज़ नहीं आई।
Yes, sir.
T बराबर जीरो पे थीटा बराबर जीरो, इधर देख टी बराबर जीरो पे थीटा जीरो। जनरल टाइम में मान लिया थीटा थीटा है, मैंने मान लिया जनरल टाइम टी पे एंगुलर डिस्प्लेसमेंट कुछ थीटा है। अब यार यहाँ तक तो सबने कर लिया होगा, बट इसके बाद जो इंटीग्रेशन की कहानी है उसमें गाड़ी तुम्हारी अटकी होगी। तो यार हम लोग, ठीक है, ये स्टार्टिंग स्टार्टिंग में कर चुके हैं। जब तुम लोगों को essential mathematics JEE advance level का पढ़ाया था, उसमें integration using method of substitution क्या होता है, कैसे कैसे करते हैं, तो उसका यार है ना वो सब पढ़ाया हुआ है तुम लोगों को, ठीक है, कैसे कैसे अप्लाई करते हैं, ठीक है। देखो इस पार्ट को हम लोग थोड़ा सा अलग से देख लेते हैं। तो इसमें यार क्या करते हैं, जो डिनोमिनेटर है ना उसको कुछ अज्यूम कर लेते हैं। मैं मान लेता हूँ लेट से एक्स है, मैंने मान लिया साहब omega naught minus k theta इसकी वैल्यू एक्स है। पूरी इक्वेशन को एक्स के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करा रहा हूँ, किसके बोल, पकड़ पा रहे हो तुम लोग, आवाज़ नहीं आई। एक्स का with respect to x one, omega naught constant, omega naught constant है, डिफरेंशियल जीरो हो जाएगा, के छोड़ दे एज इट इज है, के कांस्टेंट है ना। थीटा का एक्स के रेस्पेक्ट में d theta by d x, आवाज़ नहीं आई है ना, तो बोल रहे समझ पा रहे हो। पूरी इक्वेशन को एक्स के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करा रहा है, एक्स का with respect to x one, omega naught constant है, जीरो हो जाएगा, माइनस के थीटा का with respect to x d theta by d x. तो देखो क्या इक्वेशन तुम लोगों को इस फॉर्म में रिड्यूस होते हुए दिख रही है, इधर से वन आ गया, इधर आ गया minus of k d theta by d x, clear है। तो क्या यहाँ से डी थीटा की वैल्यू रिड्यूस हो गई minus of d x by k, yes no, ये यार माइनस इधर आ गया और डी एक्स आ गया और के तो नीचे चिपका दिया, क्लियर। अब यार है ना ये सारी की सारी वैल्यूज़ ना मैं इस इक्वेशन में पुट कर रहा हूँ, पूरा का पूरा जो इंटीग्रेशन है ना वो यार एक्स की फॉर्म में लाने की कोशिश चल रही है, उसके लिए पूरी एक्सरसाइज है। देखो समझ लो, बाद में छापें है ना, पहले समझें बाद में छापें, अच्छा सवाल है। देखो पहले बता क्या किया समय में, <clears throat> क्या किया समय में है, ये देखो इधर देखो डी थीटा की वैल्यू मैंने यहाँ पे चिपका दी, ये जो डी थीटा है ना उसकी जगह चिपका दिया माइनस डी एक्स बाई के, तो माइनस ये देखो डी एक्स और के यार कांस्टेंट था तो मैंने बाहर निकाल लिया, और यहाँ पे जो फैक्टर बैठा था omega naught minus k theta, इसकी वैल्यू कितनी चिपका दी एक्स, तो इसकी जगह कितना चिपका दिया एक्स, और ये पार्टी आ गई माइनस डी एक्स अपॉन के।
Yes sir.
अब ये स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ इंटीग्रेशन आ गया, वन बाई एक्स का एक्स का रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन हम लोग क्या पढ़ते हैं, L N x, one by x का एक्स का रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन क्या होगा, एल एन एक्स। अब एक्स जो अज्यूम किया था वापस से चिपका दे, एक्स हम लोग क्या मान के चले थे बोल, x was omega naught minus k theta, इसकी वैल्यू यहाँ पे चिपका दे, तो this is minus one by k L N of x मतलब omega naught minus k theta. तो इस क्वांटिटी का इंटीग्रेशन होगा minus one by k L N of omega naught minus k theta, and this method is called as integration using method of substitution. बस इसकी वैल्यू यहाँ पे छाप दे, लिमिट्स घुमा दे, ठीक है। तो अब जो है इसका जो इंटीग्रेशन निकाला है उसको बोलो भाई, तो इसका यार इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, minus of one by k L N of omega naught minus k theta, theta vary कर रहा है जीरो से थीटा, इधर देख जीरो से थीटा वही लिमिट्स, ठीक है। आर एच एस आसान है, क्या आर एच एस का इंटीग्रेशन डायरेक्टली तुम लोगों को चमक गया, ये सुनो, वन का एक्स का रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन क्या पढ़ते हो, वन का with respect to x integration is x, तो कुछ नहीं है वन मान लिया, तो वन का टी के रेस्पेक्ट में ये तो सीधा सीधा टी हो जाएगा, ठीक है। अब देखो लिमिट लिमिट घुमा रहा हूँ, अब आसान है है ना, अब कुछ नहीं है। बोलो भाई लिमिट कैसे घुमाई, क्या तुम लोगों को चमक गया?
Yes sir.
ये देख थीटा की जगह थीटा रखेगा तो यार यही आएगा, और थीटा की जगह अगर जीरो रखेगा तो भाई साहब ये पार्टी तो जीरो हो जाएगी ना, L N of omega naught ही तो बचेगा। अच्छा इधर तो आसान है, टी की जगह टी रखा, टी की जगह जीरो रखा, upper limit minus lower limit, clear. अब यार लॉग की कुछ प्रॉपर्टीज यूज होंगी, क्या तुम लोगों को पता है? Log of a plus log of b, it is log of a into b, do you remember? Log of a minus log of b, it is log of a by b. देख छोटी छोटी प्रॉपर्टी है ना, मैं बीच बीच में जो जो यूज़ होती हैं प्रॉपर्टीज़ है ना, कई सारे यार मैथ्स के नए नए फंडे हैं, ठीक है। तो जो नए नए फंडे होंगे मैं तुम लोगों को बीच बीच में बताते रहूँगा, है ना। जैसे कुछ कुछ सीरीज आएंगी, है ना, साइन थीटा की सीरीज आएगी, कॉस थीटा की सीरीज आएगी, लॉग की सीरीज आएगी, log of one plus x, log of one minus x, वो सब बीच में पढ़ाते जाऊँगा, टेंशन मत ले, ठीक है। एक्सपोनेंशियल सीरीज आएगी, सब बताते चलूँगा, ठीक है। तो जो जो यार मैथ्स से रिलेटेड फंडे आते जाएंगे, जैसे बाइनोमियल वगैरह आएगा, है ना, तो वो हम लोग पढ़ते जाएंगे, ठीक है। बाइनोमियल अप्रॉक्सीमेशन का भी यूज़ होगा, ठीक है, वो हम लोग धीरे धीरे करते जाएंगे, ठीक है, बताते जाएंगे। चल तो भाई साहब ऐसा है, log of a minus log of b, असलियत में ये होता है दोस्त log of a by b। Log लिख ले, एल एन लिख ले, कोई दिक्कत नहीं। लॉग जब हम लिखते हैं तो यार है ना उसमें बेस टेन होता है, एल एन का मतलब बेस ई होता है। What is e? It's a constant number two point seven two, ठीक है ना। तो यार यही वाली प्रॉपर्टी मैं यहाँ पे चिपका रहा हूँ, तो क्या तुम्हें चमका, हाँ ना बोलना है भाई, ये सुनो, तुम लोग बोलते नहीं हो, क्या तुम्हें ये चमका? Log of a minus log of b, क्या log of a by b, clear. ये जो माइनस के वाला पार्ट है ना, डायरेक्टली इधर मल्टीप्लाई करा दिया है। इधर देख टी माइनस जीरो मतलब टी है, और टी इंटू माइनस के, माइनस के टी हो गया ना भाई, पूरी पार्टी माइनस के इधर मल्टीप्लाई करा दिया है। सो माइनस के इंटू टी मतलब माइनस के टी। अब यार इसको थोड़ा सा अच्छे से लिख लेता हूँ। ये क्या किया समझ में, omega naught by omega naught मतलब वन हो जाएगा। ओमेगा नॉट को दोनों टर्म से सेपरेटली डिवाइड करा दिया, और इधर तो ऐसे ऐसा के थीटा अपॉन ओमेगा नॉट। अब लॉग की यार दूसरी प्रॉपर्टी यूज हो रही है, क्या एल एन एक्स बराबर ए, तो क्या एक्स हो जाता है ए की पावर ए, याद है? छोटी छोटी प्रॉपर्टीज हैं, अपने को याद रखनी है। लॉग एक्स बेस टेन अगर ए तो एक्स कितना हो जाता है, आवाज़ नहीं आई, ठीक है। लॉग एक्स बेस टेन ए होता है तो एक्स क्या हो जाता है, टेन की पावर चढ़ जाता है। इसी तरह से मान ले एल एन एक्स ए है तो एल एन एक्स यार होता क्या है, it is log x basis e. तो अगर यार ये ए है तो एक्स क्या हो जाएगा, ई की power a. Log x base ten a तो एक्स टेन की पावर ए। ऐसी लॉग एक्स बेस ई ए तो एक्स हो जाएगा ई की पावर ए। अब ई क्या है, तो ई सब कांस्टेंट है, इट्स वैल्यू इज 2.72। इसी प्रॉपर्टी को यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ, इधर देख कि यार एल एन एक्स बराबर ए तो एक्स बराबर ई की पावर ए, तो यार एल एन एक्स बराबर ए मतलब ये एक्स हो जाएगा ई की पावर चढ़ा दे, एक्सपोनेंशियल फंक्शन। देखो अब आसान है, है ना, कुछ है नहीं उसमें। वन माइनस के थीटा ओमेगा नॉट, आवाज़ नहीं आई है ना, तो बोलो रे। एल एन एक्स बराबर ए, मतलब एक्स कितना हो जाएगा, ई की पावर ए, है ना। तो यही वाला फंडा घुमा दिया, एक्स बराबर एक्स मतलब ये बराबर ई की पावर और ये चढ़ा दिया। टर्म्स को थोड़ा सा अल्टी पल्टी मार, थोड़ा इधर उधर कर ले, बोलो समझ पा रहे हो तुम लोग। इसको उधर ले गया पॉजिटिव हो जाएगा, और इस पार्टी को इधर ले गया तो नेगेटिव हो जाएगा। क्लियर, समझ में आ रहा है? ये क्या किया समझ में आया? ये ओमेगा नॉट से मल्टीप्लाई कर दिया और ये के से डिवाइड हो जाएगा। क्लियर? तो ओमेगा नॉट इधर आ गया, के इधर आ गया। तो यही यार अपने को पूछ रहा था कि angular displacement as a function of time क्या होगा। तो एक्सपोनेंशियल रिलेशन है, आप ध्यान से देखें थीटा और टाइम में कैसे रिलेशन है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, ई की पावर माइनस एक्स का ग्राफ है, ऐसा है। यही सवाल तो मैं पूछ रहा था। ये जो लॉग के बीच बीच में है ना प्रॉपर्टीज उन लोगों को है ना बताई जाती है यार, ये सब याद रखना है। मैथ्स के जो छोटे छोटे फंडे हैं ये सब अपने को यार याद रखना है। मैथमेटिकल टूल्स हैं, क्या है, इन टूल्स के हेल्प से फिजिक्स में जीवन थोड़ा सा आसान हो जाता है। ठीक है, सवाल नंबर जो सेकंड है ये एडवांस में पूछा हुआ सवाल है। ठीक है, और यार इस प्रोफाइल के कई सारे सवाल पूछे जा चुके हैं। ये एक्चुअली एक कह सकते हो मिक्स क्वेश्चन है, दो कंसेप्ट का फ्यूज़न है, ग्रेट फ्यूज़न। इसमें उसने CIRCULAR MOTION के फंडों को यू नो प्रोजेक्टाइल के फंडों से रिलेट कर दिया है। और एडवांस में इसी तरह के सवाल ज़्यादा पूछता है जिसमें दो या दो से ज़्यादा कंसेप्ट का यूज़ हो। ठीक है, जैसे इसमें CIRCULAR MOTION तो यार चैप्टर उसके तो फंडे लगेंगे लगेंगे, प्रोजेक्टाइल उसने घुसा दिया है। ठीक है, तो देख बढ़िया सवाल है, ध्यान सुने। एक पार्टिकल है, उसको यार इनिशियल वेलोसिटी ट्वेंटी रूट टू से फेंक रहा है, न्यूमेरिकल वैल्यू सबसे आखिरी में चिपकाएंगे, एंगल ऑफ प्रोजेक्शन 45 फेंक रहा है, फेंक दिया। जब पार्टिकल हाईएस्ट पॉइंट पे है, जल्दी से बता, हाईएस्ट पॉइंट पे पार्टिकल के पास कितनी वेलोसिटी होती है और किस डायरेक्शन की होती है? तो यार प्रोजेक्टाइल के ही फंड है ये तो। हम लोग क्या पढ़ चुके हैं कि हाईएस्ट पॉइंट पे पार्टिकल की जो भी वेलोसिटी होती है हॉरिजॉन्टल की होती है, और कितनी होती है you cos theta. Projectile motion में पार्टिकल की जो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी होती है वो हमेशा कांस्टेंट होती है, है ना। वैल्यू वैल्यू यार बाद में चिपका देंगे, है ना। वेलोसिटी हमें पता है you cos theta, ये सब पता है अपने को, है ना, यू कितना है वो सब बाद में चिपकाएंगे। अपने को अभी बेसिक बेसिक आइडिया लेना है क्या है किधर है, है ना। तो हाईएस्ट पॉइंट में जो वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल कितनी, जितनी की initial horizontal velocity which is u cos theta. अब देखो सवाल क्या है, क्या पूछ रहा है, Angular velocity of the particle, अब देख प्रोजेक्टाइल में घुसा दिया उसने CIRCULAR MOTION, <laughs> ठीक है। Angular velocity of this particle when it is at highest point, किस पॉइंट के about? About point of projection. रुक जा, इसको बोलते हैं पीओपी। क्या है? पीओपी। पीओपी समझते हो? प्लास्टर ऑफ पेरिस। वो यार केमिस्ट्री में पढ़ता है <laughs> ये फिजिक्स पढ़ रहा है। यहाँ पे पीओपी का सेंस क्या है? Point of projection, समझा ना?
Point of projection.
<laughs> वो प्लास्टर ऑफ पेरिस वहाँ पे पढ़ते तुम लोग, है ना? <laughs> ठीक है, तो यार ये है पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन। बता इस पॉइंट के रेस्पेक्ट में इस पार्टिकल की इस टाइम पे एंगुलर वेलोसिटी क्या है। तो यार अब एंगुलर वेलोसिटी के फंडे यहाँ पे यूज होंगे, समझा ना? तो देखो क्या यार एंगुलर वेलोसिटी का जब मैंने तुम लोगों को फॉर्मूला बताया था तो जनरलाइज फॉर्म में इस तरह से बताया था कि ओमेगा बराबर वी परपेंडिकुलर अपॉन आर, क्योंकि CIRCULAR MOTION में यार वी और आर हमेशा परपेंडिकुलर होते हैं, इसलिए यहाँ पे वी का परपेंडिकुलर कंपोनेंट पकड़ते हैं। What is v perpendicular? It is that component of velocity which is perpendicular to radius vector, which is perpendicular to position vector. अब यार ये फंडे लगेंगे यहाँ पे। तो यार यहाँ पे आर कैसे निकाला जाए, वी परपेंडिकुलर कैसे निकाला जाए, थोड़ा पेशेंस से समझे, है ना। देखो अच्छा सवाल है, पेशेंस से बस एक एक पॉइंट समझें, ध्यान से देखो। क्या ये डिस्टेंस तुम्हें आर बाई टू दिख रहा है? रेंज का आधा, अरे पूरा रेंज होता है ना रे, यहाँ से तक का क्या है हॉरिजॉन्टल रेंज, उसका आधा है ना, हाईएस्ट पॉइंट है ना। Parabola is a symmetric curve about this vertical axis. तो यार ये भी आर बाई टू होगा, ये भी आर बाई टू होगा, आर मतलब रेंज है, ठीक है। अच्छा ध्यान से देखो, क्या ये तुम्हें मैक्सिमम हाइट दिख रहा है? पहले आर तुम लोगों को दिखा रहा हूँ, आर तुम लोगों को दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। What is are? तो आर है यार पार्टिकल का इस पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन के रेस्पेक्ट में डिस्टेंस। ये सुनो, क्या आर की फील आ गई तुम्हें? यार आर क्या लेना है, आवाज नहीं आई। जैसे मान ले इधर देख, इधर देख, इधर देख, एवरीवन सी दिस। यार मान ले पार्टिकल यहाँ पे है, किसी लॉसेस जा रहा है, पूछता बता इस पार्टिकल की angular velocity but about this point. तो यार पार्टिकल का उस गिवन पॉइंट से जो पोजीशन वेक्टर होगा, जो रेडियस वेक्टर होगा, यार यही तो होगा। तो मैं इस पार्टिकल की इस टाइम पे एंगुलर वेलोसिटी चाहिए, लेकिन इस पॉइंट के अबाउट, तो इस पॉइंट के रेस्पेक्ट में पार्टिकल का जो पोजीशन वेक्टर होगा वो यही तो होगा, और उस पोजीशन वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड है वही तो आर है, है ना। मतलब इसको ऐसे सोच कि यार इस टाइम पे ये पार्टिकल इस सेंटर के अबाउट इस रेडियस के सर्कल में घूम रहा है, लाइक दिस। ये, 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 ये फील है दोस्त। क्या बोला, क्या बोला कि ये पार्टिकल इस टाइम पे इस सेंटर के अबाउट इस रेडियस के सर्कल में इसे घूम रहा है, खच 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 खुच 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 खच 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 खुच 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 खुच। असलियत में दोस्त ये हो रहा है, ये फंडा है। तो यार ये जो आर होगा, क्या मैं लिखूँगा अंडर रूट ऑफ इसका स्क्वायर प्लस का स्क्वायर? अच्छा सवाल है, बस पेशेंस समझें, ठीक है। ये जो आर है, क्या तुम लोगों को ये दिख रहा है?
आवाज़ नहीं आई, ये सुनो, पाइथागोरस घुमा दिया, ये देख, अरे राइट एंगल ट्रायंगल ही तो है, अरे ये तो देखो ये हॉरिजॉन्टल है, हॉरिजॉन्टल रेंज तो होता है, और ये यार मैक्सिमम हाइट है, ये तो वर्टिकल होता है, तो यार हॉरिजॉन्टल वर्टिकल हो गया ना परपेंडिकुलर।
Yes sir.
तो आर मैंने पाइथागोरस चिपका दिया, अंडर रूट ऑफ इसका स्क्वायर मतलब हो जाएगा ये, और इसका स्क्वायर मतलब। अब बोलोगे साहब आर और एच कैसे निकालें, तो देखो अपने को सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे हॉरिजॉन्टल रेंज देखना है। ट्वेंटी रूट टू का square sine of two theta मान ले फोर्टी फाइव और डिवाइड बाय जी मान ले कुछ भी नहीं गिवन है तो है ना साइन नाइन्टी हो जाएगा वन। ये सब देख लेना तुम लोग, है ना, ये सब तुम लोगों को कैलकुलेशन तुम्हारा पार्ट है, मैं बस बता के छोड़ रहा हूँ, ठीक है। अच्छा बच्चा मैक्सिमम हाइट, आवाज़ नहीं आई, कोई तो बोलो, what is the formula of maximum height of,
U square sine square theta by 2g.
हाँ हाँ ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्टाइल का, ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्टाइल का मैक्सिमम हाइट क्या पढ़ते हो? तो देखो यू स्क्वायर मतलब ट्वेंटी रूट टू का स्क्वायर है, और साइन स्क्वायर थीटा मतलब कितना हो जाएगा, कैलकुलेशन है वो तुम लोग बना लेना, ठीक है, मैं बस मेथड बना के भाग रहा हूँ। इधर देख, तो यार साइन स्क्वायर थीटा मतलब साइन थीटा का स्क्वायर है, थीटा मतलब फोर्टी फाइव चिपका दिया, और साइन फोर्टी फाइव इसमें यार चिपका देना कितना हो जाएगा भाई वन बाई रूट टू, तो ये कितना हो जाएगा फोर हंड्रेड इंटू टू, और ये हो जाएगा वन बाई रूट टू का स्क्वायर, और दिस होल डिवाइड बाय, तो यार यहाँ से एच आ गया और यहाँ से आर आ गया, तो इन दोनों की वैल्यू चिपकाएगा तो यहाँ से आर निकल आएगा, ठीक है, एक मुसीबत टल गई। अब एक खत्म हुई तो दूसरी मुसीबत शुरू हो गई। <laughs> वी परपेंडिकुलर क्या है, कैसे निकालना है, ये यार बड़ा इंटरेस्टिंग है। देखो सब लोग थोड़ा ध्यान सुना, इस पार्टिकल की वेलोसिटी इधर है, इसका वो कंपाउंड निकालना है जो कि इस पॉइंट के रेस्पेक्ट में इस पार्टिकल का जो पोजीशन वेक्टर है उसके नॉर्मल है। ये इंटरेस्टिंग है, <laughs> ये धमाकेदार है, है ना, बड़ा धमाका, बूम, ठीक है। देखो तो यार मैं मान लेता हूँ, सब लोग थोड़ा ध्यान सुनना, ये, ये एंगल अल्फा मान लेता हूँ। क्या बोला, देखो दो अलग अलग एंगल हैं यार, कंफ्यूज मत होना। एक तो है पार्टिकल का एंगल ऑफ प्रोजेक्शन, वो 45, वो छोड़ दे, लीव इट। ये लाइन हॉरिजॉन्टल से कितना बना रही है, ये मैंने यार यहाँ पे पकड़ लिया है, कितना, अल्फा, ठीक है। अब ध्यान सुनना, क्या यार तुम्हें ये भी एंगल अल्फा दिख रहा है, आवाज नहीं आई। अरे हॉरिजॉन्टल है ना भाई, ये हॉरिजॉन्टल है, ये हॉरिजॉन्टल है, ये लाइन तो वैसे कॉमन है, therefore this angle it should be equal to this angle. क्या वी का इस डायरेक्शन में कंपाउंड हो जाएगा वी कॉस अल्फा, और क्या इसके परपेंडिकुलर कंपाउंड हो जाएगा वी साइन अल्फा? तो क्या यार वी परपेंडिकुलर तुम्हें समझ में आ गया, how does V sine alpha? ये सुनो, ये फंडा है, आपको पार्टिकल की वेलोसिटी का वो कंपाउंड पकड़ना है जो कि यार पार्टिकल के रेडियस वेक्टर के परपेंडिकुलर हो जाए। क्या ये बात तुम लोग समझ पा रहे हो? आवाज नहीं आई, अलग से बताऊं फिर से।
देखो जिनको जिनको नहीं चमका है, सिर्फ तुम्हारे लिए यार, वेलोसिटी इधर है और इस पॉइंट के रेस्पेक्ट में पार्टिकल का पोजीशन वेक्टर ये है। वेलोसिटी का वो कंपोनेंट जो कि इस पोजीशन वेक्टर के नॉर्मल हो जाए, वो यार यहाँ पे होगा वी परपेंडिकुलर। तो वो देखो फिर से कैसे है ना, कैसे ऐसे निकाला। ये यार मैंने अल्फा पकड़ा, इधर देख ये अल्फा तो ये भी अल्फा, ये हॉरिजॉन्टल, ये हॉरिजॉन्टल, ये common, and therefore this angle it should be equal to this angle. V का ये हो जाएगा कॉस अल्फा, उससे अपने को मतलब नहीं है। अपने को यार क्या मतलब है इस कंपोनेंट से। देखो एक वेलोसिटी कंपोनेंट आर के अलोंग ले लिया यार, और दूसरा कंपोनेंट इस आर के ही परपेंडिकुलर, और इसी आर के परपेंडिकुलर कंपोनेंट से अपने को मतलब है। वी का इधर, वी कॉस अल्फा, वो आर के अलोंग है, उससे मतलब ही नहीं है अपने को, आर के परपेंडिकुलर से मतलब है, V cos alpha, V sine alpha. तो particle because of V cos alpha क्या यार स्ट्रेट लाइन में जा रहा है, हम लोग पढ़ चुके हैं फंडे। पार्टिकल वेलोसिटी के उस कंपोनेंट से स्ट्रेट लाइन में दौड़ता है which is parallel to position vector, parallel to radius vector. Particle उस वेलोसिटी कंपोनेंट से सर्कल में जाता है which is perpendicular to position vector. आवाज नहीं आई, ये फंडे यार हम लोग पढ़ चुके हैं ना। वेलोसिटी के उस कंपोनेंट से पार्टिकल स्ट्रेट लाइन में दौड़ता है जो कंपोनेंट रेडियस वेक्टर के पैरेलल होता है या पोजीशन वेक्टर के पैरेलल होता है, और उस कंपोनेंट से सर्कल में जाता है जो कंपोनेंट उस पोजीशन वेक्टर के नॉर्मल है। ठीक है, तो देखो यार ओमेगा यहाँ पे तुम लोग ये लिखोगे कि भाई वी परपेंडिकुलर, तो यार वी परपेंडिकुलर हो गया वी साइन अल्फा और डिवाइड बाई आर। अब आर तो भाई अपना यहाँ से निकल आया, उसकी तो कोई फाइट है नहीं। अच्छा वी क्या रखोगे, व्हाट इज वी बोलो। तो यार वी अपना क्या हम लोग पहले निकाल चुके हैं, you cos theta है। वी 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 कितना है, you cos theta, तो यू हो गया कितना ट्वेंटी रूट टू, और कॉस थीटा कितना हो गया, तो भाई साहब ये कितना आ गया। तो यार वी की वैल्यू नोन है, कोई दिक्कत नहीं। अब गाड़ी तुम्हारी फिर से फंस गई कहाँ पे, अल्फा पे। कोई बताएगा अल्फा कैसे निकालना है, how to find out this angle, ये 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 अरे यार इस राइट एंगल ट्रायंगल में टेन अल्फा चिपका देना, टेन भी चिपका सकते हो, साइन भी चिपका सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। जैसे यार तुम्हें साइन अल्फा ही चाहिए ना, तो डायरेक्टली साइन अल्फा चिपका दे। देखो ये सब लिख लिया ना, हटा दूं, हटा देते हैं। देखो इसी राइट एंगल ट्रायंगल में अगर मैं साइन अल्फा तुमसे पूछता हूँ तो क्या साइन अल्फा मैं ये लिखूंगा, आवाज़ नहीं आई, ये सुनो, साइन अल्फा मतलब ये परपेंडिकुलर कितना एच डिवाइड बाय हाइपोटेनस कितना है आर। बताया ना, थोड़ा सा लेंदी सवाल है यार, पेशेंस बस समझना। एच डिवाइड बाय आर, सवाल में है कुछ नहीं, बस फंडे क्लियर कर, बाकी तो यार कैलकुलेशन उसको छोड़ना, फंडे क्लियर कर, है ना, कि यार आर क्या होता है, वी परपेंडिकुलर होता क्या है।
वेलोसिटी क्या ले रहे हैं, कंपाउंड कैसे ले रहे हैं, एंगल कैसे निकाल रहे हैं, आर कैसे निकाल रहे हैं, वो बस फंडा क्लियर करना है, ठीक है, रट्टा कुछ नहीं मारना रे। तो साइन अल्फा क्या है, है ना, परपेंडिकुलर डिवाइड बाय हाइपोटेनस, क्या दोनों वैल्यू हम लोग निकाल चुके हैं? अरे मैक्सिमम हाइट नहीं निकाल चुका रे, यहीं के लिखा था मैंने उड़ा दिया है। आर की वैल्यू इधर देख, क्या हम लोग निकाल चुके हैं, तो एच यहाँ चिपका देना, आर चिपका देना, क्या साइन अल्फा निकल आया? वी पता है, साइन अल्फा पता है, आर पता है, ओमेगा नहीं निकल आएगा। फंडा समझ में आ गया? बाकी तो कैलकुलेशन तुम लोग बना लेना, उसमें अपने को टाइम पास नहीं करना है। समझ में आ गया? फंडा क्लियर है। वी की वैल्यू तुम्हारे सामने ये रही, आर की वैल्यू हम लोग निकाल चुके हैं, मतलब निकाल लेना, आर की वैल्यू छाप देना, एच की वैल्यू छाप देना, स्मॉल are निकल आएगा। और साइन अल्फा यार यहाँ से निकल आएगा, एच की वैल्यू पता है, आर की वैल्यू पता है, ठीक है। तो एक बार तुम लोग इसी को सॉल्व करके देखना, आ रहा है कि नहीं आ रहा है। सवाल नंबर जो थर्ड है, इरोडो का सवाल है। इरोडो की जो बुक है ना, हमारे समय में चलती थी, हम लोग बनाया करते थे। बुक्स लाइक रसनिक हॉलीडे है, इरोडो है, हमारे समय में चलती थी, क्योंकि हमारे समय में you know paper जो है कंप्लीटली सब्जेक्टिव होता था। दस दस नंबर के पेपर आते थे, एक सवाल फोड़ दे दस नंबर श्योर है, ऐसा है। तो वही यार है ना, उसी प्रोफाइल का मतलब सब्जेक्टिव सवाल है बेसिकली, राइट। तो अपने समय की याद आ गई, जे नाइन्टी नाइन है ना, जे नाइन्टी नाइन। तो भाई देखो ऐसा है क्या, पार्टिकल का जो एंगुलर रिटार्डेशन है, एक्सेलेरेशन नहीं है, क्या है, रिटार्डेशन है। रिटार्डेशन है इसलिए मैं बाय कन्वेंशन क्या उसको नेगेटिव ले सकता हूँ, आवाज़ नहीं आई। देख जैसे, अ, लीनियर मोशन में पड़ता है ना, एक्सेलरेटेड मोशन है, रिटार्डेड मोशन है, वहाँ पे क्या फंडा होता है, वहाँ पे यार टर्मिनोलॉजी लीनियर क्वांटिटीज के टर्म्स में होती है कि यार अगर पार्टिकल का एक्सेलरेशन वेलोसिटी के डायरेक्शन में एक्सेलरेटेड मोशन हो जाएगा और समय के बढ़ने से बॉडी की वेलोसिटी बढ़ेगी, आवाज़ नहीं आई। उल्टा अगर मान ले एक्सेलरेशन वेलोसिटी का अपोजिट डायरेक्शन में रिटार्डेड मोशन हो जाएगा, समय के बढ़ने से वेलोसिटी घटेगी। और बिल्कुल वही एनालॉजी यहाँ पे भी चलती है। ये सुनो इधर देख, जैसे मान ले मैं बोलता हूँ बॉडी का एंगुलर वेलोसिटी इधर है, एंगुलर एक्सेलरेशन इधर है, तो क्या एंगुलर एक्सेलरेटेड मोशन हो गया? क्या समय के बढ़ने से उसका ओमेगा बढ़ेगा? The response. यहाँ समय के बढ़ने से लीनियर वेलोसिटी बढ़ती है, यहाँ पे समय के बढ़ने से एंगुलर वेलोसिटी बढ़ती है, इसको एंगुलर एक्सेलरेटेड मोशन बोला गया। उल्टा मान ले बॉडी को आपने एंगुलर वेलोसिटी तो यार इधर दे दी, लेकिन एंगुलर एक्सेलरेशन इधर दिया, ये एंगुलर रिटार्डेड मोशन है। क्या इसमें समय बढ़ने से एंगुलर वेलोसिटी घटेगी? फंडा क्लियर कर यार, रट्टा नहीं मारना है, पूरी एनालॉजी चल रही है देख, समझ आ गया? तो यार ये वाला एंगुलर रिटार्डेशन अपने को दे रखा है उसने, ये है, समझ आ गया? एंगुलर रिटार्डेशन मतलब यार समय के बढ़ने से उसका ओमेगा घट रहा है। जैसे कोई व्हील है, है ना, जैसे मान ले कोई व्हील है रोटेट कर रहा है बट रिटार्डेड मोशन है, ठीक है, तो यार धीरे धीरे उसकी एंगुलर वेलोसिटी घट रही घट रही घट रही, इवेंचुअली it stops, वो वाली कहानी है। अच्छा सवाल है ना, पेशेंस समझे। देखो तो यार इसमें बोल रहा है कि alpha angular acceleration, omega angular velocity है, find out mean angular velocity. Mean angular velocity मतलब एवरेज एंगुलर वेलोसिटी।
मीन मतलब एवरेज, जैसे कई बार मीन वेलोसिटी पूछेगा, मीन वेलोसिटी मतलब एवरेज वेलोसिटी, ऐसा है। तो जैसे एवरेज लीनियर वेलोसिटी वैसे एवरेज एंगुलर वेलोसिटी। तो वही पूछ रहा है यार, मीन एंगुलर वेलोसिटी मतलब एवरेज एंगुलर वेलोसिटी निकालनी है। तो यार एंगुलर एवरेज एंगुलर वेलोसिटी का यार क्या हम लोग फॉर्मूला ये पढ़े हैं, ये सुनो, इंस्टेंटेनियस का वो पढ़ा है क्या, डी थीटा बाई टी, आवाज नहीं आई। इंस्टेंटेनियस क्या होता है, D theta by T. Average क्या होता है, delta theta by delta T. कि यार इतना टाइम में बॉडी ने इतना थीटा घूमा तो इस टाइम में बॉडी का एवरेज एंगुलर वेलोसिटी हो जाएगा delta theta by delta T, ऐसा है। अब यार ये एवरेज एंगुलर वेलोसिटी निकालनी है किस इंटरवल में, over the whole time of rotation. मतलब, मतलब over the whole time of rotation मतलब टिल द बॉडी स्टॉप्स। यार हमें पता है इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी है, व्हील के पास इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी है, बट यार रिटार्डेड मोशन है तो धीरे धीरे घट रहा है, घट रहा है, घट रहा है। तो होल टाइम ऑफ मोशन मतलब जब तक बॉडी स्टॉप नहीं कर जाती है, वही तो हुआ उसका टोटल टाइम ऑफ मोशन। और गिवन भी है if at the initial moment angular velocity, देखो टी बराबर जीरो पे एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा, ठीक है, और आपको उस इंटरवल में निकालना है, कौन सा इंटरवल, जिस इंटरवल में over the whole time interval, मतलब जब तक बॉडी स्टॉप नहीं कर जाती है, जब तक उसकी एंगुलर वेलोसिटी जीरो नहीं हो जाती है, ये फंडा है। तो यार दोनों चीज़ें इसमें तुम्हें निकालनी पड़ेंगी कि पहले निकाल टोटल टाइम ऑफ मोशन क्या है उसका, कितने समय तक वो मूव किया है जब तक उसका एंगुलर वेलोसिटी जीरो नहीं हो जाता। दूसरा निकाल कि जब तक वो घूम रहा है बता उस पूरे इंटरवल में उसने कितना टोटल एंगुलर डिस्प्लेसमेंट कवर किया है, उनका जो रेशियो है is the value of average angular velocity. So this is the idea. अब यार इसमें ध्यान रखें अल्फा यार कांस्टेंट नहीं है, अगर कांस्टेंट होता तो डायरेक्टली हम लोग दो लाइन निपटा देते इक्वेशन ऑफ मोशन घुमा के, ओमेगा बराबर omega naught plus alpha T घुमा देता, वहाँ से टाइम निकल आता, और थीटा बराबर omega naught T plus half alpha T square घुमा देता, वहाँ से थीटा निकल आता। बट यार ये एडवांस का सवाल है, मतलब एडवांस लेवल का सवाल है, है ना। तो यहाँ पे उसने जो अल्फा है वो यार वेरिएबल कर दिया है, it's a function of omega, it's not constant, you can not apply equation of motion. फंडा बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, कंसेप्ट बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर, कोई कंफ्यूजन नहीं कि यार सवाल में ये गिवन अच्छा मतलब ये करना है और ये गिवन तो मतलब हाँ ये करेंगे, कंफ्यूजन नहीं कि यार इक्वेशन ऑफ मोशन लगाऊं कि मतलब है ना, वो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, बिल्कुल कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। तो अब सबसे पहले बता कि यार टाइम कैसे निकाला जाए। तो अल्फा की जगह जहाँ पे अल्फा दिख रहा है ना, D omega by D T, भाई ऑब्वियस ही बात है इंटीग्रेट करके निकालना पड़ेगा क्योंकि अल्फा नॉन यूनिफॉर्म है। तो alpha D omega by D T चिपका दे, क्या अल्फा की जगह चिपका दिया डी ओमेगा बाई डी चिपका दिया, ओमेगा के टर्म्स एक साइड, बाकी टर्म्स दूसरे साइड, और दोनों साइड से इंटीग्रेट कराएँगे। लिमिट सुनना, क्या लिमिट्स तुम्हें चमकी? देखो टी बराबर जीरो पे ओमेगा ओमेगा नोट है, टी बराबर जीरो पे एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा नोट है। वो टाइम निकालना है जब एंगुलर वेलोसिटी जीरो हो जाए। Over the whole time of motion, body कब तक मोशन कर रही है? जब तक कि फाइनली वो स्टॉप नहीं हो जाती। स्टॉप मतलब फाइनल एंगुलर वेलोसिटी कितनी जीरो। तो यार वो समय मैंने टी मान लिया जब ओमेगा जीरो हो जाए, है ना। तो देखो इधर तो आसान है, कोई दिक्कत नहीं। वन का एक्स का रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन एक्स, तो वन का विद रेस्पेक्ट टू टी क्या हो जाएगा? टी, ठीक है। इधर मतलब रूट है, रूट मतलब पावर हाफ हो गया। बोलो भाई, समझ पा रहे हो तुम लोग?
Yes, sir.
ऊपर ले गया पावर नेगेटिव हो जाएगा, समझा ना। इसको ऊपर ले गया तो पावर नेगेटिव हो जाएगा। अब बोलो इसको इंटीग्रेट कर पाओगे तुम लोग? बोलो भाई इंटीग्रेशन कैसे किया गया तुम लोगों को चमका? आवाज़ नहीं आई।
Yes. Yes, sir.
अरे एक्स की पावर एन का इंटीग्रेशन क्या पड़ता है? N plus one, N plus one. ये तो देखो एक्स की पावर एन का इंटीग्रेशन क्या पढ़ते हो? N plus one, N plus one, वही तो है। इधर देख एक्स की पावर एन का N plus one, N plus one, N मतलब माइनस वन बाई टू चिपका दिया तो N plus one, N plus one, ठीक है। तो देखो तो इसको क्या मैं ऐसे भी ले सकता हूँ, ठीक है भाई, तब कोई शक नहीं। इधर तो आसान है, टी की जगह टी रख दिया, टी की जगह जीरो रख दिया, अपर माइनस लोअर लिमिट, ठीक है। थोड़ा और सिंप्लीफाई कर लिया, टू पर चला जाएगा, पावर हाफ मतलब रूट है, ठीक है। अब इसमें लिमिट लिमिट चिपका ले, बोलो ठीक है, ठीक है कि नहीं, ठीक है। ओमेगा ये जीरो रखेगा जीरो आएगा, ओमेगा नॉट चिपका देगा, अपर माइनस लोअर लिमिट चिपका दी, ठीक है। तो इसको क्या मैं ऐसे भी ले सकता हूँ, बस थोड़ा सा पेशेंस समझना पड़ेगा, है ना। एडवांस का सवाल है यार, है ना, थोड़ा सा लेंदी तो है, ठीक है। तो ये रूट जीरो मतलब जीरो हो जाएगा, zero minus root of omega naught minus omega naught minus root omega naught, ठीक है। और ये माइनस माइनस जाएगा, यहाँ से वो टाइम आ गया, ये वो टाइम है जिस टाइम पे बॉडी स्टॉप करेगी। कितना, इसको बस पकड़े रहना है ना। ये यार वो टाइम है जिस टाइम पे बॉडी स्टॉप करेगी। तो यार एक चीज़ हमने टाइम निकाल लिया, अब थीटा और निकाल लो तो यार बात बन जाएगी, डिवाइड कर ले। अब थीटा कैसे निकालें, तो यार तुम लोगों को एक रिलेशन बताया in between alpha omega and theta, कोई बताएगा अल्फा ओमेगा थीटा के बीच में क्या रिलेशन है?
Alpha equal to d omega by d D theta.
Omega, omega, omega d omega by D theta.
Omega into d omega by d theta.
अच्छा समझ रही है, omega d omega by D theta. तो वो वाला फॉर्मूला घुमाएगी, ठीक है। क्यों घुमाएगी? क्योंकि यार हमें ओमेगा के टर्म्स गिवन है, थीटा पूछ रहा है। देख जब टाइम निकालना था तो मैंने तो है ना सोच समझ के घुमाना पड़ेगा कि यार क्या निकालना है, कौन सा फॉर्मूला घुमाए मुझे, क्योंकि पिछले वाले पार्ट में क्या निकालना था, टी, इसलिए मैंने अल्फा को क्या चिपकाया, डी ओमेगा बाई डी, क्योंकि टी चाहिए था। लेकिन इस बार क्या चाहिए, थीटा, तो मैं क्या चिपकाऊंगा अल्फा को, omega d omega by D theta, वहां से थीटा आएगा और थीटा आ जाएगा, फिर दोनों को डिवाइड करा दे। अप्रोच बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर कि यार कब कौन सा फॉर्मूला घुमाना है, कंफ्यूजन नहीं है। तो फिर से यार है ना गाड़ी मैं शुरू से शुरू कर रहा हूँ। देखो जहाँ पे अल्फा दिख रहा है ना, omega d omega by D theta, ठीक है साहब, क्या रूट ओमेगा रूट ओमेगा उड़ जाएगा और क्या यहाँ पे रूट ओमेगा बच जाएगा, आवाज़ नहीं आई, समझ ना। अरे भाई ओमेगा है और नीचे आएगा रूट ओमेगा, तो यार ओमेगा को लिख लेना ना, root omega into root omega, एक उड़ जाएगा एक बच जाएगा, वही तो लिखा है, है ना। और ये पार्टी इधर चिपका दी, माइनस ऑफ, यहाँ से थीटा आ जाएगा, ठीक है। बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड अप्रोच है, कंफ्यूजन नहीं। के कॉन्स्टेंट बाहर निकाल लिया, लिमिट देख, क्या लिमिट तुम लोगों को चमकी, आवाज़ नहीं आई, बोल। देख इनिशियली बॉडी ने यार रोटेट करना शुरू किया है तो इनिशियली थोड़ी कोई थीटा होगा, तो t बराबर ज़ीरो पे थीटा ज़ीरो था, लेकिन t बराबर ज़ीरो पे ओमेगा थोड़ी ज़ीरो था, वो तो इनिशियली यार कुछ ना कुछ एंगुलर वेलोसिटी है। इनिशियली उसने रोटेशन शुरू किया है, इनिशियली थीटा नहीं है लेकिन इनिशियली ओमेगा है, ये देख ओमेगा नॉट। और हमें यार वो थीटा निकालना है जब फाइनली वो स्टॉप हो गया है, बता उस टाइम में कितना थीटा, तो जब ओमेगा ज़ीरो तो थीटा कितना है, तो क्या यही थीटा है अवर रिक्वायर्ड थीटा, यस नो। पूरा टाइम ऑफ मोशन जब तक वो, जब तक है जान, जब तक, समझ रहा ना, जब तक वो घूम रहा है, बता उस पूरी प्रोसेस में कितना थीटा घूमा है ना। तो जब उसका ओमेगा ज़ीरो हुआ तब बता थीटा कितना, दिस आवर रिक्वायर्ड थीटा। लॉजिक इतना ही है, बाकी तो सिंपल इंटीग्रेशन। बोल, ये तो समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं, कुछ नहीं है। वन मान लिया, वन का थीटा के रेस्पेक्ट थीटा, एस वन का विद रेस्पेक्ट टू एक्सेस, ठीक है भाई। और इधर चिपका दे क्या, N plus one, N plus one से थीटा की जगह थीटा, थीटा की जगह जीरो अपर माइनस लोअर लिमिट, इधर N plus one, N plus one, ठीक है। एक्स की power N plus one upon N plus one, omega की power three by two, three by two, zero से ओमेगा नॉट से। और यार इधर तो पार्टी आसान है, omega power three by two, three by two, omega naught से जीरो, है ना।
बोल क्या किया समझ में? ओमेगा की जगह जीरो रखेगा, जीरो है ना, ओमेगा की जगह ओमेगा नॉट रखेगा तो ओमेगा नॉट, और यार ये टू पर चला जाएगा, थ्री नीचे रह जाएगा, two by three, upper minus lower limit चिपका दिया। और ये तो ठीक है जो भी बोलो ठीक है, जीरो की पावर जो मर्जी कर ले जीरो रहेगा, zero minus any number same number, ठीक है, माइनस माइनस निपटा दे। हाँ, this the theta which we were looking for, यही वो थीटा है जिसकी हमें तलाश थी बहुत दिनों से, कब से ढूंढ रहा है, मिल ही नहीं रहा है। <laughs> अब जाके मिला है। Two by three omega naught power three by two. हाँ ये थीटा ये टाइम दोनों को निपटा दे, एवरेज ओमेगा निकल आएगा। चमका नहीं तुम्हें। पार्टिकल टोटल इतने समय तक ट्रैवल किया है और उसने टोटल इतना थीटा घुमा है। अरे तो इस इंटरवल में इतना थीटा है, एवरेज ओमेगा नहीं निकाल सकता है, चिपका दे दोनों को, मतलब डिवाइड करा दे, ठीक है। तो देखो टी की वैल्यू यार यहाँ पे छाप लेता हूँ मैं, two root omega naught by, तो देखो अब पार्टिकल की इस टाइम इंटरवल में एवरेज एंगुलर वेलोसिटी लिखेगा टोटल थीटा अपॉन टोटल समय। टोटल थीटा कितना, two by three omega naught power और डिवाइड बाई टोटल समय कितना, two root omega naught upon के, के ना के को मारा, बहुत मारा, टू ना टू को मारा, omega naught power three by two divide by ये कितना थ्री, और ये यार रूट है मतलब पावर कितना हो गया वन बाई टू। अच्छा डिवीजन में पावर पावर सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे, ये सुनो क्या, <clears throat> क्या three by two minus one by two हो जाएगा, टू बाई टू मतलब वन हो जाएगा, ये सुनो डिवीजन में पार पार उड़ जाएंगे ना रे, three by two minus one by two कितना, टू बटा टू मतलब वन, तो यार ओमेगा नॉट पावर वन मतलब हाँ फाइनली आ गया आंसर, क्लियर है।
यस।
तो यार ये होगी पार्टिकल की उस पूरे इंटरवल में एवरेज एंगुलर वेलोसिटी कितनी, ओमेगा नॉट बाई थ्री। सवाल समझ में आया? अल्फा पार्टिकल का वेरिएबल था, तो जिस इंटरवल में पार्टिकल मोशन कर रहा है उस इंटरवल में पार्टिकल का एवरेज एंगुलर वेलोसिटी होगा। क्या पूछ रहा है? Angular velocity of A with respect to B. एक ऐसा अपने को सेटअप उसने दे रखा है, पूछ रहा है बता ए की एंगुलर वेलोसिटी बी के रेस्पेक्ट में। ये मान लेते हैं ए है, ये भाई साहब मान ले बी है, बता इसकी एंगुलर वेलोसिटी इसके रेस्पेक्ट में कितनी होगी। सवाल को आसान बना देता हूँ, ये थोड़ा सा ट्रिकी है।
सवाल को थोड़ा सा आसान बना देता हूँ, ठीक है। जैसे मान ले इस पार्टिकल को मैं बैठा देता हूँ, ये पार्टिकल इस पर परमानेंटली बैठा हुआ है, जैसे तुम लोग बैठे हुए हो, ठीक है, ये पार्टिकल बैठा है। तो अब मान ले सिर्फ और सिर्फ यही पार्टिकल मोशन में है, ठीक है, ये पार्टिकल मान ले रेस्ट पे है। अब बता, अभी सवाल को मैं आसान कर रहा हूँ, है ना, सवाल को मैंने यार थोड़ा सा आसान बना दिया, उसको छोड़ इसको बना, ये बन जाएगा तो वो बन जाएगा। बता इस पार्टिकल के रेस्पेक्ट में इस पार्टिकल के एंगल वेलोसिटी है, अभी ये पार्टिकल रेस्ट पे है, तो यार ओमेगा बराबर वी परपेंडिकुलर अपॉन आर। अच्छा ध्यान से देखो यार, थोड़ा सा थोड़ा ज्योमेट्री देखते हैं, है ना, इधर देख, तो यार ये एंगल राइट एंगल गिवन है, क्या ये एंगल और ये एंगल तुम्हें 45 45 दिख रहा है? ये सुनो, ये साइड ये साइड बराबर है ना, आइसोसेलेस राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। क्या बन गया? This is an isosceles right angle triangle, समझ रहा है ना। तो यार ये 90 है और ये साइड ये साइड बराबर, तो यार ये एंगल ये एंगल बराबर होगा, क्या इन दोनों एंगल का सम 90 होगा? ये तो 90 वैसे निकल गया, तो sum of this two angles is 90, और ये एंगल ये एंगल बराबर है, मतलब पार्टी 50 50 होगी, 50 50 मतलब 45 45 हो जाएगी, 90 बाई टू 90 बाई टू, है ना, 50 मतलब 50% 50% है ना, तो 90 बाई टू 90 बाई टू मतलब फिफ्टी, 45 45 हो गया। अब देखो अगर बोलता है ये यार 45 ये 45 निकल आया, ठीक है, तो देखो ये कितना 45, ये एंगल ये एंगल बराबर, वी का ये हो जाएगा कॉस, ये हो जाएगा साइन। ओमेगा होता है वी परपेंडिकुलर अपॉन आर, इसमें यार वी परपेंडिकुलर कितना रखें और आर कितना रखें, थोड़ा ध्यान देना सब लोग। देखो क्या वी परपेंडिकुलर मैं रखूंगा यार वी साइन 45 और आर क्या मैं रखूंगा डी रूट टू, बच गई बंड। ये बस लॉजिक था, आवाज़ नहीं आई, क्या ये समझ में आया?
Yes.
देख आर तो सीधा सीधा यार, आर में कोई फाइट नहीं है। इस पार्टिकल के रेस्पेक्ट में इस इंस्टेंट पे ये पार्टिकल इस रेडियस के यू नो सर्कल में घूम रहा है, तो यार ये आर हो जाएगा under root of D square D square, वो डायरेक्ट मैंने चिपका दिया है ना, तो वो हो जाएगा डी रूट टू। तो इसमें तो किसी कोई शक नहीं है। आर वेलोसिटी का वो कॉम्पोनेंट देख जो कि पोजीशन वेक्टर के नॉर्मल है, तो इसके रेस्पेक्ट पार्टिकल का ये पोजीशन वेक्टर उसके नॉर्मल कॉम्पोनेंट देख, तो पहले ही देख लिया वी का यार 45 के डायरेक्शन में कॉस और इसके परपेंडिकुलर, देखो ये, ये, ये पोजीशन वेक्टर है, तो पोजीशन वेक्टर के अलोंग हो जाएगा कॉस, और यार पोजीशन वेक्टर के perpendicular sine, v sine 45, ये वी परपेंडिकुलर हो गया, आर मतलब डी रूट टू हो गया। अब इस कंसेप्ट को यहां पे इंप्लीमेंट कर, अब जो है ये जो कंसेप्ट सीखा ना इसको यहां पे अप्लाई करके देख। अब उसने ये वाला जो पार्टिकल उसको भी मूव कर दिया है, ओमेगा बराबर वी परपेंडिकुलर अपॉन आर, ठीक है।
इस पार्टिकल के रेस्पेक्ट में ये पार्टिकल क्या यार इस रेडियस के सर्कल में घूम रहा है? क्या this is position vector of this particle with respect to this particle? और इस यार पोजीशन वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा? डी रूट टू। पाइथागोरस चिपका दे। In this right angle triangle तो आर बराबर कितना हो जाएगा? Under root of D square, D square under root of twice D square कितना हो जाएगा? डी रूट टू। ये सुनो, तो आर तो आ गया है कि यार इस पार्टिकल के रेस्पेक्ट में ये पार्टिकल इतने रेडियस के सर्कल में घूम रहा है, बस वी परपेंडिकुलर और निकलना है। तो अब यार ये वी परपेंडिकुलर क्या होगा? इसके रेस्पेक्ट में इस पार्टिकल की वेलोसिटी का वो कंपोनेंट जो कि इस पोजीशन वेक्टर के नॉर्मल हो। अब देखिए रिलेटिव मोशन के थोड़े से फंडे लगेंगे, वो तो एक सिंगल पार्टिकल था, यहाँ पे यार दोनों पार्टिकल को उसने मोशन में कर दिया। तो देखो थोड़ा सा बस पेशेंस समझे, है आसान, बाकी उसमें कुछ है नहीं। क्या ये एंगल 45 है तो यार ये भी एंगल तुम्हें 45 दिख रहा है, ये सुनो, ये लाइन कॉमन, ये लाइन कॉमन, ये और ये बराबर। वी का ये हो जाएगा वी कॉस 45, उससे अपने को यार मतलब नहीं, अपने को यार आर के परपेंडिकुलर वेलोसिटी कंपोनेंट से मतलब होना चाहिए, है ना। तो देखो वी साइन 45 कितना हो जाएगा, वी का ये हो जाएगा 45 के डायरेक्शन में कॉस, और यार इस आर परपेंडिकुलर मतलब आर के परपेंडिकुलर कंपोनेंट कितना, आर वी साइन 45, वी का आर के अलॉन्ग कंपोनेंट कितना कॉस, और इसके परपेंडिकुलर कितना, क्लियर। उसी तरह से इसकी भी वेलोसिटी को रिसॉल्व करना पड़ेगा। देख कैसे, इसकी यार वेलोसिटी सीधे सीधे जा रही है, तो ध्यान से देखें <clears throat> क्या v का 45 के डायरेक्शन में इधर कंपोनेंट हो जाएगा v cos 45, उससे अपने को मतलब नहीं होता है, अपने को किससे मतलब होता है, r के परपेंडिकुलर से। V का इधर हो जाएगा cos 45, और ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, क्या इस r के यार परपेंडिकुलर डायरेक्शन में कंपोनेंट तुम्हें दिख रहा है, बस इस कंपोनेंट से मतलब होना चाहिए। कंपोनेंट समझ ले फिर से कैसे ऐसे देखें, ये देख वी आर इधर जा रहा है तो वी का 45 के डायरेक्शन में इधर अपने को मतलब नहीं है, इसके परपेंडिकुलर इधर कितना है वी साइन 45। तो ध्यान से सोचो क्या इसके रेस्पेक्ट में इस पार्टिकल की वेलोसिटी का वो कंपोनेंट जो कि यार इस पोजीशन वेक्टर के परपेंडिकुलर है, तो वो हो जाएगा क्या दिस और प्लस दिस। ध्यान समझें, पहले बता क्या वी परपेंडिकुलर तुम्हें समझ में आया, समझने की कोशिश करें, आवाज़ नहीं आई। क्या ये वी परपेंडिकुलर मैंने कैसे, अब ये रिलेटिव वेलोसिटी है, रिलेटिव वेलोसिटी देख भाई एक बात बता, अगर बॉडी सेम डायरेक्शन में जा रही है रिलेटिव वेलोसिटी क्या हो जाती है, डिफरेंस। अगर बॉडी अपोज, हाँ हाँ, अगर अपोजिट जा रही है तो रिलेटिव वेलोसिटी क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है।
सर ये ऑपोजिट में है तो इसलिए प्लस है।
तो ध्यान से देख क्या दोनों की वेलोसिटी अपोजिट दिख रही है, इधर देख इसकी वेलोसिटी इधर इधर देखो इसकी वेलोसिटी इधर है और यार इसकी वेलोसिटी इधर है, समझ रहा ना, इसकी वेलोसिटी इधर और इसकी अपोजिट है ना भाई, ऐड हो गई है दोनों की वेलोसिटी इस यार पोजीशन वेक्टर का परपेंडिकुलर। ये देखो v का 45 cos 45 और यार इसके परपेंडिकुलर इधर इधर sin 45, और ऐसे ही इसका v का इधर r के लॉन्ग cos और इसके परपेंडिकुलर, तो है ना यार दोनों परपेंडिकुलर, लेकिन सिर्फ दोनों अपोजिट किए हैं तो इसलिए मैंने रिलेटिव वेलोसिटी ऐड कर दी है। और यार r तो पता ही है, r हम लोग निकाल चुके हैं पहले डी रूट टू। डिफरेंस समझ में आ गया इस केस में, इस केस में क्या डिफरेंस है? इसमें यार बस रिलेटिव मोशन हमें डील करना पड़ा, हमें सिर्फ इसके रेस्पेक्ट में इस पार्टिकल की वो वेलोसिटी निकालनी पड़ी जो कि इस पोजीशन वेक्टर के नॉर्मल है, तो वो जुड़ गई क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन की है। और इसके रेस्पेक्ट में इस पार्टिकल के सर्कल का रेडियस पता ही है, आर की वैल्यू चिपका दे, बाकी सिंपल कैलकुलेशन है यार। तो v by root two, v by root two, two v by root two हो जाएगा। रूट टू ने रूट टू को मारा, बहुत मारा, v root two D root two, फिर से मारा, <laughs> बहुत मार खाया। हाँ ये आ गया आंसर। सवाल नंबर फिफ्थ, एडवांस में पूछा हुआ सवाल है, अच्छा सवाल है और इस प्रोफाइल के you know कई सारे सवाल पूछे जा चुके हैं, मेंस में भी नीट में भी, ठीक है। अच्छा सवाल है, आसान भी है, दो लाइन का, मज़ेदार सवाल है, मज़ा आएगा तुम लोगों को। देख यहाँ पे क्या हो रहा है, spotlight S rotates in a horizontal plane. Feel कर, फील कर थोड़ा सा क्या हो रहा है। एक स्पॉटलाइट है, मतलब मान ले कोई है ना मूवी की शूटिंग हो रही है, बॉलीवुड की कोई धमाकेदार है ना मूवी बन रही है, तो उसकी है ना शूट हो रहा है। तो यार उसमें जैसे जो कैमरा है, जिस कैमरा से शूट हो रहा है वो कैमरा ना घूम रहा है, हीरो भाग रहा होगा नहीं, उसको कैप्चर करने के लिए है ना किसी एंगल से घूम रहा होगा। जैसे हीरो मान ले इधर भाग रहा है, है ना, ठक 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 ठक, मतलब समझ रहा ना, है ना। <laughs> तो यार है ना जैसे जैसे वो भागेगा वैसे वैसे यार कैमरा का एंगल जो है तो चेंज करना पड़ेगा इस तरह से। तो वही वो बोल रहा है, जो स्पॉटलाइट है वो यार मूव कर रहा है अलोंग अ लाइन। तो जिस टाइम पे ये थीटा 45 होगा उस टाइम पे बता ये जो स्पॉटलाइट है, है ना, उसकी यार ये लीनियर वेलोसिटी कितनी होगी। देखो थोड़ा फील कर, फील कर, फील कर, असलियत में हो क्या रहा है। देख असलियत में दोस्त ये हो रहा है, ये मान ले एक टॉर्च है, ये लाइट फेंक रहा है, सोर्स ऑफ लाइट है मान ले, है ना, लाइट फेंक रहा है और हॉरिजॉन्टल प्लेन में घूम रहा है, एवरीवन सी दिस, है ना, फील कर, फील कर, ये देख, है ना, ये हीरो इस तरह से जा रहा है, है ना, एक्शन सीक्वेंस है, ठीक है, ऐसे जा रहा है। और यार है ना कैमरा आपका हॉरिजॉन्टल प्लेन में घूम रहा है, खच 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 खच, है ना। तो थोड़ा फील कर कि यार जब आपका जो टॉर्च है मान ले यहाँ पे था, तो यार इसका जो स्पॉट पड़ रहा था इस वॉल पे वो यहाँ कहीं पड़ रहा था। अब क्या यार ये कैमरा जैसे जैसे घूमेगा, क्या जो स्पॉटलाइट है वो लीनियरली मूव करेगा अलोंग दिस वॉल? ये फंडा हो रहा है, फील कर पा रहे हो क्या है? जब टॉर्च ऐसा था तो जो स्पॉटलाइट पड़ रहा था एग्जैक्टली यहाँ पे पड़ रहा था। अब यार ये घूम रहा है, ठीक है, हॉरिजॉन्टल प्लेन में, तो सोच देख जैसे जैसे ये घूमेगा क्या इसका जो स्पॉटलाइट होगा वॉल पे हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन भागेगा। असलियत में ये कहानी चल रही है, ये जो डायग्राम है वो ये वाला डायग्राम है, है ना। जब यहाँ पे है टॉर्च तो यार स्पॉट यहाँ पे, फिर यहाँ पे आया तो स्पॉट यहाँ पे, फिर ऐसे तो स्पॉट यहाँ पे, तो यार स्पॉट देखना वॉल पे लीनियरली भाग रहा है। तो तुम्हें बताना है कि यार जब इसका एंगल 45 है तो बताइए जो स्पॉटलाइट है वो किस लीनियर वेलोसिटी से भाग रहा है। इसकी एंगल वेलोसिटी गिवन है, ये जो आपका टॉर्च है, है ना, जो स्पॉटलाइट है किस एंगल वेलोसिटी से रोटेट हो रहा है, है ना, इसका एंगल वेलोसिटी गिवन है, इसका एंगल वेलोसिटी गिवन है। तो तुम्हें बताना है जनरल टाइम पे जब यार ये थीटा 45 हो जाएगा तो बता इस स्पॉटलाइट की ये लीनियर वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, ठीक है। इस प्रोफाइल के कई सारे यार सवाल बनते हैं और इस प्रोफाइल के जो प्रॉब्लम्स हैं उनकी तुम लोगों को एक जनरल अप्रोच बताता हूँ, तोड़ो अप्रोच। जनरल टाइम पे डील किया करा, जनरल समय, कौन सा समय? जनरल टाइम टी बराबर टी। इधर देख जनरल टाइम पे मान ले यहाँ कहीं है, ठीक है, जनरल टाइम पे मान ले स्पॉट ने यहाँ से यहाँ तक कुछ एक्स डिस्टेंस से ट्रैवल किया, टी बराबर जीरो पे यहाँ से शुरू हुआ था, है ना, ये जैसे जैसे घूम रहा है वैसे वैसे ये भाग रहा है, तो मैंने मान लिया था टी टाइम में इसने एक्स चला, ठीक है, और यार टी टाइम में उसने थीटा कितना घूमा, असलियत में ये थीटा है, उसको इस तरह से रिप्रेजेंट कर रहा है। टी टाइम में स्पॉटलाइट ने या है ना टॉर्च ने कितना एंगल घूमा, थीटा, ठीक है। इस राइट एंगल ट्रायंगल में टेन थीटा घुमा रहा हूँ, है ना, जनरल अप्रोच बता रहा हूँ। इस प्रोफाइल के यार बड़े तोड़ू तोड़ू सवाल बनते हैं, ठीक है। तो देखो टेन थीटा बराबर, इधर देख कोई दिक्कत नहीं, टेन थीटा बराबर एक्स बाई डी, एक्स बराबर डी टेन थीटा। तो यार हमने एक रिलेशन निकाल लिया in between x and theta, इसको डिफरेंशिएट करना पड़ेगा टाइम के रेस्पेक्ट में। ये एक नया कंसेप्ट आया, हमने एक्स और थीटा को रिलेट कर लिया, अब इस इक्वेशन को दोनों साइड से टी के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करा दे, तो वहाँ से you will get the required relation between linear velocity and angular velocity. X का डिफरेंशिएशन टाइम के रेस्पेक्ट में लीनियर वेलोसिटी देगा, थीटा का डिफरेंशिएशन टाइम के रेस्पेक्ट में एंगुलर वेलोसिटी देगा। ये अप्रोच है। समझ आ गया फंडा, समझ आ गया। अब यार डिफरेंशिएशन करें कैसे, है ना, एक ये भी इसमें छोटा सा गेम है, है ना, तो मैं कर रहा हूँ, तुम लोग दिमाग लगाओ।
चेन रूल घुमाना पड़ेगा, है ना, डिफरेंशिएशन में you have to use chain rule. क्या ये डिफरेंशिएशन चमका? आवाज नहीं आई। दशहरा मना के आए हो तुम लोग? नहीं, दशहरा में रावण जला, उसके साथ साथ चेन रूल भी जल गया। <laughs> ठीक है, अभी दिवाली मनाओगे उसमें रॉकेट चलाओगे ना <laughs> तो रॉकेट के साथ चेन रूल भी उड़ जाएगा। ठीक है, तो थोड़ा सोच समझ के, है ना, कंसेप्ट यार, है ना, पकड़ के रखना, पकड़ के रखना है, छोड़ना नहीं है। ठीक है, मिशन याद है ना, 2023, क्या है मिशन? 2023, नीट फोड़ना है, जेई फोड़ना है। ठीक है, तो देखो ध्यान से, इधर देख यार, यहाँ पे तो कोई किसी को दिक्कत नहीं। ठीक है, एक्स का टी के रेस्पेक्ट में डी एक्स बाई टी, बच्चे बच्चों को पता है, ठीक है, कोई शक नहीं किसी को, डी कॉन्स्टेंट उसको छोड़ दे। ठीक है, अब यार टेन थीटा का जो डिफरेंशिएशन है टी के रेस्पेक्ट में, ये कैसे लिख दिया? बस यहाँ पे चेन रूल मैंने यूज किया है, तो सुन ध्यान से कैसे यूज करेगा। मान ले टेन यार टी होता, हाँ हाँ भाई टेन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या पड़ता है, सेक्स स्क्वायर एक्स, ये सुनो, तो मान ले यहाँ पे टी होता, क्योंकि देख टी के रेस्पेक्ट करना है, थीटा के रेस्पेक्ट थोड़ी करना है। मान ले यहाँ पे टी होता तो यार टेन टी का टी के रेस्पेक्ट में क्या मैं लिखता, सेक्स स्क्वायर टी। तो पहले आपको डिफरेंशिएट कराना पड़ेगा assuming this function to be standard function. तो यार टेन थीटा आ गया तो क्या दिक्कत है यार, सेक्स स्क्वायर थीटा मल्टीप्लाई करना पड़ेगा टी की जगह जो वैल्यू उसके डिफरेंशिएशन से, टी की जगह क्या बैठेला है, थीटा, थीटा का टी के रेस्पेक्ट में डी थीटा बाई डी टी। आवाज नहीं आई, हाँ ना, तो बोल रहे असलियत में ये गेम खेला है रे। अरे थीटा के रेस्पेक्ट थोड़ी कर रहा है, टी के रेस्पेक्ट कर रहा है, तो चेन रूल को मानना पड़ेगा ना भाई, समझ है ना। मान ले टी होता तो टेन टी का टी के रेस्पेक्ट में सेक्स स्क्वायर टी। अब पहले इसको डिफरेंशिएट करा ले, assuming the function to be standard function, तो tan t sec square t, tan theta sec square theta, multiply कराना है टी की जगह जो वैल्यू है उससे नहीं, उसके डिफरेंशिएशन से। टी की जगह क्या है, थीटा, और थीटा का टी के रेस्पेक्ट में differentiation d theta by d t. तो टेन थीटा का टी के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन ये हुआ। अब समझ में आ गया, सेक्स स्क्वायर थीटा और डी थीटा बाई टी। अब ध्यान से देखो, क्या यार ये वी है और क्या ये ओमेगा है, ये सुनो, ये फंडा है।
Yes.
जिस रेट से ये लीनियर डिस्प्लेसमेंट चेंज होगा that will be linear velocity of the spot which we are asked, जो अपने को पूछ रहा है। और जिस रेट से क्या यार ये एंगुलर डिस्प्लेसमेंट होगा, चेंज होगा, क्या वो होगी इस टॉर्च की, स्पॉटलाइट की एंगुलर वेलोसिटी। ये सुनो भाई, जिस रेट से लीनियर डिस्प्लेसमेंट चेंज होगा वो होगा लीनियर वेलोसिटी, है ना।
Yes, sir.
तो यार dx by dt असलियत में यार v है, और जिस रेट से ये एंगुलर डिस्प्लेसमेंट चेंज होगा वो होगा स्पॉटलाइट के एंगुलर वेलोसिटी। तो यार यहाँ पे d थीटा बाई डी की जगह ओमेगा चिपका दे, समझ में आ गया? इसकी जगह वी चिपका दिया, इसकी जगह ओमेगा चिपका दिया। सिंपल कैलकुलेशन। अच्छे से लिख इसको, थोड़ा सा सुंदर तरीके से सजा सजा के लिख लेते हैं। तो यार डी हो गया सेक स्क्वायर थीटा मतलब one by cos square theta, और यार ये ओमेगा। क्या ये सारी सारी वैल्यूज अपने को गिवन है? अब डेटा में आ जाए, ये तो देख, क्या यार ये जो डी है क्या अपने को गिवन है थ्री, कॉस स्क्वायर थीटा अपने को गिवन है कितना फोर्टी फाइव, और क्या यार angular velocity of the spotlight अपने को गिवन है कितना पॉइंट वन। ये सुनो जल्दी बता कितना आएगा। कॉस स्क्वायर फोर्टी फाइव मतलब ये कितना हो जाएगा, कॉस स्क्वायर फोर्टी फाइव मतलब कॉस फोर्टी फाइव का स्क्वायर,
0.6.
हाँ हाँ कॉस फोर्टी फाइव का स्क्वायर करा देना, वन बाई रूट टू का स्क्वायर मतलब कितना हो जाएगा, वन बाई टू कितना हो जाएगा, हाँ। और यार इस प्रोफाइल के कई सारे सवाल है ना, मेंस में भी पूछे गए हैं, नीट में भी पूछे गए। तो अप्रोच पकड़ यार, जनरल टाइम पे डील करते हैं, वहाँ पे एक्स और थीटा को हमने रिलेट कर लिया टेन थीटा घुमा के, फिर इक्वेशन को दोनों साइड से टाइम के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करते हैं, वहाँ से वी और ओमेगा में रिलेशन आ जाता है। सवाल नंबर जो सिक्स है, एडवांस में पूछा हुआ सवाल है, थोड़ा सा लेंदी है बट पेशेंस समझे, है ना। देखो, particle moving in a circle of radius R so that किसी भी टाइम पे बॉडी का टेंजेंशियल एक्सेलरेशन और सेंट्रीपेटल एक्सेलरेशन ये बराबर है। लैंग्वेज पकड़ ध्यान से। At any instant normal and tangential component of acceleration are equal. Normal acceleration मतलब सेंट्रीपेटल एक्सेलरेशन, सेंट्रीपेटल एक्सेलरेशन बोलो, रेडियल एक्सेलरेशन बोलो, नॉर्मल एक्सेलरेशन बोलो, it's one and the same thing. तो यार एसी और एटी बराबर गिवन है, और क्या गिवन है, टी बराबर जीरो पे पार्टिकल वी नॉट की वेलोसिटी से शुरू करता है। Time taken to complete first revolution, particle को पहला चक्कर बनाने में कितना समय लगेगा? <clears throat> क्या पूछ रहा है, time taken to complete first revolution, मतलब क्या आसान भाषा में they are asking time period of revolution. एक रेवोल्यूशन बनाने का जो समय होता है उसे को बोलते हैं टीपी, टाइम पीरियड ऑफ रेवोल्यूशन। ठीक है, तो देखो सवाल का आइडिया सुन, है ना, सवाल में यार क्या करने वाले हैं और उससे भी इम्पोर्टेंट क्यों करने वाले हैं। ठीक है, एटी बराबर एसी गिवन है, एटी को चिपका दे डी बाई एटी, एसी को चिपका दे V square by R, V के टर्म एक साइड, टी के टर्म दूसरे साइड, इंटीग्रेट करके V as a function of time निकाल ले। वी को चिपका दे D S by A T, S के टर्म्स एक साइड, टी के टर्म दूसरे साइड, वहाँ से लिमिट्स घुमा के टाइम आएगा। आसान भाषा में you have to integrate it twice, दो बार इंटीग्रेट करना पड़ेगा तो वहाँ से टाइम पीरियड आएगा। बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर अप्रोच, कोई कन्फ्यूजन नहीं, बाकी तो कैलकुलेशन है। फंडा पकड़, फंडा क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं। तो देख, एटी को चिपका डी ए बाई टी, एसी को चिपका वी स्क्वायर बाई आर, आवाज नहीं आई, वी के टर्म एक साइड, टी के टर्म दूसरे साइड, इंटीग्रेट करा, वहाँ से V as a function of time आ जाएगा, है ना। तो देखो क्या लिमिट तुम लोगों को चमकी? आवाज़ नहीं आई। टी बराबर जीरो पे वी बराबर we not given है। जनरल टाइम में मैंने माना, मान लिया है general velocity, general time T पे जनरल वेलोसिटी भी है। क्या इसको इंडिकेट कर पाओगे? बोलो भाई। इसको ऊपर ले गया, पावर नेगेटिव हो जाएगा। और इधर तो वन का एक्स का रेस्पेक्ट में पता ही है एक्स, तो वन का टी के रेस्पेक्ट में टी हो गया। तो एक्स की पावर एन का क्या पढ़ते हैं? N plus one, N plus one. X की पावर एन का क्या पढ़ते हो? It is N plus one upon N plus one, ठीक है। तो minus two plus one, minus two plus one और जो भी लिमिट्स हैं, इधर अपर माइनस लोअर चिपका दिया, टी की जगह टी, टी की जगह जीरो, अपर माइनस लोअर लिमिट, ठीक है। इधर टी माइनस जीरो टी हो गया, टी बाई आर, ठीक है। थोड़ा अच्छे से ले लेते हैं इसको थोड़ा सा। ये माइनस बाहर आ गया है ना, और ये वी पावर माइनस वन मतलब पावर नेगेटिव नीचे आ जाएगा, ठीक है। और लिमिट वही है वी नॉट सभी। ये माइनस इधर डाल दिया है, वी की जगह वी, वी की जगह we not और अपर माइनस लोअर लिमिट। ये इधर चला गया, पॉजिटिव हो जाएगा। तो ये R minus V naught T और नीचे वी नॉट आर, तो यहाँ से वी की वैल्यू कितनी आएगी? तो वी आ गया V naught R upon R minus V naught T, clear है। ये आ गई speed of the body as a function of time. It's not velocity, it is speed. I repeat, I repeat, I repeat, क्या है? स्पीड है। देखो यार एटी के फॉर्मूले में वी क्या होता है? स्पीड। तो यार यहाँ से स्पीड आ रही ना, समझ पा रहे हो? एटी के फॉर्मूले में ये V, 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 V क्या है? स्पीड है, स्पीड है, स्पीड है ना। Rate of change of speed with to time. तो यार ये स्पीड आई, और क्या स्पीड होती है? Rate of change of distance. आवाज नहीं आई इसको यार एक और बार इंटीग्रेट करना पड़ेगा, वहाँ से टाइम पीरियड आएगा, है ना। देखो क्या बोला, देख वेलोसिटी होती है rate of change of displacement with respect to time, speed क्या? Rate of change of distance with respect to time. अब ऐसे टर्म्स एक साइड, टी के टर्म दूसरे साइड, लिमिट घुमाएँगे, वहाँ से टाइम पीरियड ऑफ रिलेशन आएगा। ओके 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 डन।
ओके बोलो भाई क्या किया, बस डी टी से इधर मल्टीप्लाई करा दिया। तो यार ये सब एज इट इज है, V, V naught R upon R minus जो भी है ना, और डी टी, ठीक है। तो दोनों साइड से इंटीग्रेशन चिपका दे, इधर लिख देता हूँ, कट रहा है यार, कट रहा है, कट रहा है, कट रहा है, कट रहा है। वी नॉट आर क्या है, डी टी आर माइनस, देख लो भाई यही है, वी नॉट आर है ना, वी नॉट आर कांस्टेंट बाहर निकाल लिया, इंटीग्रेशन में आएगा सिर्फ टाइम के terms, D T upon R minus V naught T. अब यार लिमिट्स थोड़ी इंटरेस्टिंग है, लिमिट्स में थोड़ा सा ध्यान देना। क्या लिमिट तुम्हें चमकी, ये लिमिट थोड़ी इंटरेस्टिंग है, क्या लिमिट चमकी, आवाज़ नहीं आई।
Yes sir.
<laughs> लिमिट चमकी यार, ये एस क्या है, distance, speed, rate of change of distance है। बार बार इस चीज को मैं रिपीट कर रहा हूँ, रिपीट है, रिपीट है, रिपीट, इट्स नॉट डिस्प्लेसमेंट, डिस्टेंस है। तो यार डिस्टेंस की लिमिट देख अब कैसे मैंने घुमाई है, देख, जब बॉडी ने टी बराबर जीरो पे मोशन शुरू किया था तब थोड़ी कोई डिस्टेंस चला है, अरे समय आगे बढ़ने देना। जब घर से कोचिंग के लिए निकला है तो घर से जब निकल रहा है तब थोड़ी कोई डिस्टेंस चला है, कोचिंग पहुंचा तब ना डिस्टेंस ट्रेवल हुआ है ना, वही कहानी है ना। तो टी बराबर जीरो पे मोशन शुरू हुआ है, है ना, कोई डिस्टेंस नहीं। वो टाइम निकालना है जब ये यार एक चक्कर मार लेगा, और एक रेवोल्यूशन में क्या डिस्टेंस होता है, टू पाई आर। ये सुनो, डिस्टेंस है, डिस्प्लेसमेंट की लिमिट नहीं बढ़ेंगी। आवाज नहीं आई, लिमिट समझ में आ गई। वो टाइम निकालना है जब बॉडी ने एक चक्कर मार लिया है, वन कंप्लीट रेवोल्यूशन। तो एक कंप्लीट रेवोल्यूशन में कितना डिस्टेंस चलता है, सर्कल का सरकमफरेंस। तो वो समय निकालना है जब डिस्टेंस कितना, टू पाई आर. यहाँ से जो टी आएगा क्या वही इसका टाइम पीरियड ऑफ रेवोल्यूशन होगा। ये सुनो, time taken to complete one revolution. ये यार शानदार सवाल है जो एडवांस में पूछा था। अब यार यहाँ तक गाड़ी है ना तुम्हारी पहुँच सकती है, लेकिन इसके बाद फिर से अटक जाएगी। Integration using method of substitution. तो यार एडवांस के जो सवाल होते हैं उनमें यार है ना मैथ्स का जो यूज़ है, मैथ्स का जो पोर्शन है वो काफ़ी ज़्यादा होता है, ठीक है। थोड़ी सी फिजिक्स प्लस थोड़ा सा maths is equal to final answer, is equal to I I T में सीट, ठीक है। बोल बना लेगा, नीचे वाली पार्टी कुछ अज्यूम कर लेना। इसका जो इंटीग्रेशन आएगा ना, देखो इसको यार कुछ मैं मान लेता हूँ, इसको मैंने कुछ x पकड़ लिया, x बराबर r minus v naught t. पूरी इक्वेशन को x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करा रहा है। बोल कैसे कराया समझ में? X का with respect to x one, r constant है जीरो हो जाएगा, वी नॉट एज इट कांस्टेंट छोड़ दे, और टी का x के रेस्पेक्ट में d t by d x.
बोल समझ में आ गया? तो डी टी हो जाएगा कितना, माइनस डी एक्स और नीचे वी नॉट आ जाएगा। अब यार पूरा इंटीग्रेशन जो है एक्स की फॉर्म में कन्वर्ट कर ले, पूरा जो इंटीग्रेशन है उसको कैसे कन्वर्ट किया समझ में? नहीं, डी टी के जगह चिपका दिया minus of D x minus D x और नीचे वी नॉट कॉन्स्टेंट बाहर निकाल लिया और R minus V naught T क्या अपना एक्स हो गया। अब ये पूरा स्टैंडर्ड फॉर्म आ गई। वन बाई एक्स का इंटीग्रेशन क्या हम लोग पढ़ते हैं, एल एन एक्स क्या गया है, एल एन एक्स। एक्स जो अज्यूम किया था वापस से चिपका दे, एक्स कितना था R minus V naught T, इधर छाप देता हूँ। तो इसका यार इंटीग्रेशन फाइनली अपने पास इस फॉर्मेट में आ गया, one minus one by V naught L N of x, x मतलब R minus V naught T. तो इसकी वैल्यू यार यहाँ पे चिपका दे, बाकी लिमिट लिमिट घुमा दे। देखो एल एच एस तो आसान है इंटीग्रेशन, इधर देख कुछ नहीं, वन मान लिया, वन का एक्स के रेस्पेक्ट में एस, क्योंकि यार वन का एक्स के रेस्पेक्ट में हम लोग पढ़ते ही हैं एक्स, तो वन का एक्स के रेस्पेक्ट में एस और लिमिट लिमिट जो भी है जीरो से टू पाई आर. अच्छा इधर V naught R as it is है, वी नॉट इंटू आर ये तो कांस्टेंट है, और यार इस क्वांटिटी का इंटीग्रेशन क्या हम लोग ये पूरा निकाल चुके हैं, इसको हटा देता हूँ यार। देखो इस क्वांटिटी का जो इंटीग्रेशन है, ठीक है, क्या हम लोग निकाल चुके हैं मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन से, माइनस वन बाय जो भी है, मतलब बोलो भाई क्लियर, वी नॉट आर और इसका integration minus one by V naught जो भी है, और लिमिट यार जीरो से, तो देखो वी नॉट वी नॉट उड़ा दे, अपर माइनस लोअर लिमिट, बोलो भाई क्या किया समझ में, कैलकुलेशन समझ पा रहे हो? एस की है टू पाई आर, एस की है zero, upper minus lower limit, ये माइनस आर एस है, वी नॉट वी नॉट उड़ गया, टी की जगह टी रखेगा ये आएगा, टी की जगह जीरो रखेगा ये आएगा, अपर माइनस लोअर लिमिट, अरे टी जीरो रखेगा ना तो एल एन आर आ जाएगा, log A minus log B log of A by B. क्या बोला, क्या बोला, कुछ तो बोला, समझ आ रहा है? तो minus R log A minus log B log of A by B, सबको पता है, है ना, बच्चे बच्चे को पता है। तो आर ने आर को मारा, आर ने आर को बहुत मारा, ये क्या कर दिया समझ में आया? नहीं, आर बाई आर दोनों से अलग अलग से डिवाइड करा दे, आर बाई आर कितना हो जाएगा one, V naught T by R इधर इधर आएगा, और ये यार आर आर चिपका दिया और इसका माइनस इधर शिफ्ट कर दिया। अब क्या यार हम लोग थोड़ी देर पहले पढ़ चुके हैं, लॉग एक्स मतलब एल एन एक्स बराबर ए, तो एक्स बराबर क्या ई की पावर ए होता है, आवाज नहीं आई, log x base ten a, x बराबर टेन की पावर ए, वही प्रॉपर्टी फॉर एल एन।
एल एन एक्स बराबर ए, एल एन मतलब लॉग एक्स बेस ई, तो एक्स इतना ई की पावर ए, इसको याद रख ले, कई बार जरूरत पड़ती है। तो इधर देख, एल एन एक्स बराबर ए, तो एक्स बराबर ई की पावर ए, तो ये एक्स हो जाएगा ई की पावर इसमें चिपका दे। आवाज़ नहीं आई है ना, तो बोलो रे, बस दस मिनट और है ना, छुट्टी कर रहा हूँ, ठीक है, है ना। देखो एल एन एक्स बराबर ए, तो ये एक्स हो गया ई की पावर ए। अब यहाँ से टी कितना है ना, सॉल्व कर ले, बोलो भाई। टर्म्स अल्टी बल्टी मार लिया, ये इधर गया पॉजिटिव आ गया, ये इधर गया नेगेटिव आ गया। तो क्या finally time period of revolution तुम्हारे सामने आर बाई वी नॉट है। क्या है भाई, ये आ गया, ये सुनो नहीं, आर से इधर मल्टीप्लाई कर दिया, वी नॉट से डिवाइड कर दिया, और ये पार्टी तो इधर दे। ये छोटा सवाल है जो एडवांस में पूछा गया था। सवाल नंबर देखो, kinetic energy as a function of distance क्या है? Kinetic energy as a function of distance, advance का सवाल है, बड़ा मज़ेदार सवाल है, है ना, बहुत पॉपुलर सवाल है, ट्रेंडिंग सवाल है, है ना, सर्च मारना नेट पे, है ना, ठीक है। तो यार kinetic energy as a function of distance है, what is here, it is distance. क्या है डिस्टेंस, ये मतलब कोई भी कांस्टेंट है, ठीक है। तो देखो ऐसा है <clears throat> कैसा, देख जब भी सवाल में तुम्हें सिर्फ फोर्स पूछता है, मतलब it is resultant force, acceleration पूछता है नेट एक्सेलरेशन है, रिजल्टेंट एक्सेलरेशन, वेलोसिटी मतलब टोटल वेलोसिटी। <clears throat> यहाँ पे ये जो सवाल है ना, ये एन you C M का सवाल है, समझ पा रहे हो? क्योंकि जैसे जैसे बॉडी आगे बढ़ेगा वो तो यार डिस्टेंस ट्रैवल करता हुआ जाएगा, मतलब डिस्टेंस ट्रैवल्ड बढ़ते हुए जाएगा, और डिस्टेंस अगर बढ़ेगा तो यार काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, मतलब यार स्पीड बढ़ गई ना, और स्पीड अगर चेंज होती है तो मोशन कैसा हो जाएगा, एन you C M. कैसे रिलेट किया समझ में आया? जैसे जैसे बॉडी आगे बढ़ेगा, समय बढ़ने से यार डिस्टेंस और ज़्यादा ट्रैवल करेगा ना, डिस्टेंस बढ़ेगा, काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, स्पीड बढ़ेगी, स्पीड चेंज हो गया, मोशन क्या है, एन you C M, समझ रहा ना? तो यार एन you C M में सेंट्रीपिटल फोर्स भी होगा, टेंजेंशियल फोर्स भी होगा, तो रिजल्टेंट फोर्स होगा under root of F T square plus F C square. तो आपको सेंट्रीपिटल फोर्स अलग से निकालना पड़ेगा, टेंजेंशियल अलग से निकालना पड़ेगा, उसके बाद रिजल्टेंट का फॉर्मूला घुमा सकते हैं। तो this is the basic idea, apply कैसे करते हैं सुनते हैं, है ना। देख तो यार अप्रोच ये है कि यार काइनेटिक एनर्जी क्या पड़ता है, हाफ एम वी स्क्वायर, चिपका दे, ठीक है भाई। तो वी स्क्वायर कितना हो जाएगा, twice A square upon M, तो वी कितना हो जाएगा, समझ में आ रहा ना? तो वी हो जाएगा S under root of twice A by M. Clear है? तो यार ये पार्टिकल की स्पीड है, ये क्या है भाई? काइनेटिक एनर्जी के एक्सप्रेशन में वी क्या होता है? एक चीज़ बहुत ध्यान समझें, एस मतलब डिस्टेंस है, वी मतलब स्पीड है। स्पीड आ गया है तो यार सेंट्रीपिटल फोर्स कितना है वो आसानी से निकाल सकते हो। सेंट्रीपिटल फोर्स क्या पढ़ते हो? तो देखो एम मतलब एम, आर मतलब आर और वी स्क्वायर, वी स्क्वायर मतलब ये पूरा चिपका दे। तो देखो क्या किया सामने, इसको स्क्वायर करा दिया ना, तो एस स्क्वायर और बाकी तो रूट रूट हट गया, सेंट्रीपिटल आ गया। ऐसे ही टेंजेंशियल निकालेंगे, फिर दोनों का रेजिडेंट फोर्स कितना है वो निकल आएगा। अब सवाल आया टेंजेंशियल एक्सेलरेशन कैसे निकालें या टेंजेंशियल फोर्स कैसे निकालें। तो यार टेंजेंशियल एक्सेलरेशन हम लोग क्या पढ़ते हैं, it is D V by D T, rate of change of tangential speed. ध्यान से समझें, ध्यान समझें, दिस इज स्पीड, इसको डिफरेंशिएट कराना पड़ेगा, वहाँ से टी आएगा। फंडा समझ यार, कैसे कैसे करना है ना, कन्फ्यूजन नहीं कि यार क्या करना है कैसे करना है, बैठे बैठे सोच रहे हैं। सोचने का समय थोड़ी होता है यार एग्जाम में। फटाफट सवाल पड़ा तुरंत क्लिक करना चाहिए कि हाँ यार इसको ऐसे ऐसे बनाना है। तो वो क्लिक तुरंत कब करेगा, जब यार उस प्रोफाइल के धुआंधार तुम्हारे है ना सवालों की प्रैक्टिस हुई होगी। प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत प्रैक्टिस मांगता है। प्रैक्टिस जितना ज़्यादा करोगे उतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस आएगा। तो यार डिफरेंशिएट करा लो, eighty D V by D T. पहले बता डिफरेंशिएशन मैंने कैसे कराया, क्या तुम्हें समझ में आया? नहीं? देख ऐसा ऐसा देख, असलियत में यार ये है D by D T of V, क्या है D by D T of speed, और स्पीड यार हम लोग कितना निकाल चुके हैं, S under root of two A by M. तो यहाँ पे चिपका दिया, वो थोड़ा सा मैं डायरेक्ट हो गया। इधर देख, तो D by D T of V, और यार वी कितना है, S under root of two A by M. क्या root two A by M constant बाहर आ जाएगा, तो क्या डी बाई डी टी चिपक जाएगा इस पर? या सुनो, अब समझ में आ गया कैसे लिखा, थोड़ा डायरेक्ट लिख दिया था, समझ में आ गया। ये है D by D T of V, V मतलब यहाँ पे छाप दिया, अब ये कांस्टेंट था बाहर आ गया और डी बाई डी टी छप जाएगा इस पे। अब ध्यान से सोच, क्या यार D S by D T वापस से वी हो जाएगा?
Yes.
यार ये है rate of change of distance with respect to time, भाई साहब ये है टेंजेंशियल स्पीड। क्या है, दिस इज टेंजेंशियल स्पीड। और देखो ध्यान सुनना, ध्यान सुनना, ध्यान, ये बड़ा मजेदार सवाल है, है ना। देखो तो यार root two A by M और इसकी जगह मैंने वी चिपका दिया, <laughs> और वी क्या हम लोगों को पता है, <coughs> क्या वी हम लोगों को पता है, एस अंडर रूट ऑफ मतलब जो भी है, है ना, इसकी वैल्यू चिपका दे, क्योंकि यार फाइनल जो तुम लोग ऑप्शन देख पा रहे हो ना उसमें एस के टर्म्स देख रहे हैं, इसलिए मैं ए टी को एस के फॉर्म में ही कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो इसलिए वी की value as a function of S मैं यहाँ पे चिपका रहा हूँ। वी निकाल चुका है ना रे, rate of change of distance with respect to time, ये स्पीड है, स्पीड स्पीड, और यार स्पीड ही तो है, स्पीड है ना, छाप दे। देखो तो ये हो गया under root of two A by M और वी मतलब S under root of two A by M. तो क्या यार ये तुम्हें ऐसा दिख रहा है? ये सुनो, ये रूट रूट हट जाएगा ना, two A by M S S S S S. Tangential acceleration आ गया, टेंजेंशियल फोर्स नहीं निकाल सकता, मास से मल्टीप्लाई करना रहे। क्या हम लोग पढ़ चुके हैं टेंजेंशियल फोर्स बराबर mass into tangential acceleration, A T चिपका दे एफ टी निकल आएगा, है ना। तो देख टेंजेंशियल फोर्स की यार वैल्यू आएगी एम इंटू ए टी कितना है, समझ पा रहे? तो ये रहा टेंजेंशियल फोर्स, ये रहा सेंट्रीपेटल फोर्स, है ना। तो देखो चलो ध्यान दें, क्या हम लोग पढ़ चुके हैं कि यार टेंजेंशियल फोर्स टेंजेंट के अलॉन्ग होता है, सेंट्रीपेटल फोर्स नॉर्मल के अलॉन्ग होता है, सर्कल के सेंटर से पास करता है ना, और सेंटर से कौन पास कर सकता है? सिर्फ नॉर्मल। और क्या हमें पता है टेंजेंट और नॉर्मल परपेंडिकुलर होते हैं, और अगर एफ सी और एफ टी परपेंडिकुलर होंगे तो यार उनका रिजल्टेंट फोर्स नहीं लिख सकते हो, under root of F C square plus F T square. ये सुनो, डायग्राम को थोड़ा सा अलग से बना रहा हूँ, इधर देखो, ये यार एफ टी हो गया, ये एफ सी हो गया, और इन दोनों का रिजल्टेंट फोर्स कुछ ऐसे भाग रहा है। अच्छा ध्यान से देखो, क्या यार ये वेक्टर और ये वेक्टर तुम्हें बराबर दिख रहा है, दोनों के मैग्नीट्यूड बराबर है, दोनों के डायरेक्शन बराबर है, इक्वल वेक्टर्स हो गए। तो इस राइट एंगल ट्रायंगल में, है ना, पाइथागोरस चिपका दे। अरे यार ये टेंजेंट है, ये नॉर्मल है, परपेंडिकुलर होते हैं ना, ये टेंजेंट है, ये नॉर्मल है, मतलब ये टेंजेंट है, ये नॉर्मल है, परपेंडिकुलर होते हैं, है ना। तो इस राइट एंगल ट्रायंगल में पाइथागोरस चिपका दे, तो नेट फोर्स कितना है वो निकल आएगा, root of F C square और एफ टी, ये एफ सी ये एफ टी, है ना। तो under root of F C square F T square, दोनों के वैल्यू निकाल चुका, चिपका दे, बोलो कितना कितना, एफ सी कितना है, twice A S square by R whole square, बोल एफ टी कितना है, ये तो यार सिर्फ और सिर्फ ट्वाइस ए एस है, क्लियर है। इन दोनों में से कुछ कॉमन दिख रहा है क्या तुम लोगों को? इन दोनों में से कुछ कॉमन दिख रहा है क्या अपने को? ये यार कैसे लिखा, क्या समझ में आया तुम लोगों को?
Yes.
ये समझ में आया? हम्म? ये देख, ट्वाइस ए एस का अगर होल स्क्वायर बाहर निकालेगा तो यार यहाँ से तो सिर्फ वन आएगा, और यहाँ पे ट्वाइस ए का बाहर स्क्वायर बाहर और एस का स्क्वायर बाहर, लेकिन एक एस छूट जाएगा ना, तो एस स्क्वायर बचेगा और आर का स्क्वायर बचेगा। डायरेक्ट हो गया थोड़ा सा, ये समझ में आया?
Yes.
थोड़ा सा डायरेक्ट हो गया। देख जिनको जिनको ऐसे नहीं चमका है ऐसे समझ लेना। देख अरे थोड़ा अच्छे से लिख ले, अरे मतलब, अरे मतलब, मतलब इसको बेहतर है ऐसे लिख ले, ट्वाइस ए एस, नहीं एक ही बात है ना, ट्वाइस एस इंटू एस और इसका होल स्क्वायर है, और नीचे वाली पार्टी वो अलग से लिख लिया आर स्क्वायर, और ये तो ठीक है भाई। अब ध्यान से देख, अब जो है तुम लोग थोड़ा सा ध्यान से देखो, अब इन दोनों में से अगर ट्वाइस ए एस का होल स्क्वायर बाहर निकालेगा तो क्या ये नहीं दिख रहा है, वो थोड़ा डायरेक्ट लिख दिया था नहीं, ट्वाइस ए एस का होल स्क्वायर बाहर, तो यार इधर से एस स्क्वायर और इधर से आर स्क्वायर, और यार इधर से ट्वाइस ए एस का पूरा होल स्क्वायर बाहर आएगा, सिर्फ वन ही तो बचेगा, और थोड़ा डायरेक्ट हो गया था यहाँ पे, ट्वाइस ए स्क्वायर बाहर तो यहाँ से वन, और ये बाहर तो एस स्क्वायर और आर स्क्वायर, यहाँ से ये चीज़ अच्छे से क्लियर होगी, ट्वाइस एस का स्क्वायर बाहर तो एस स्क्वायर नीचे आर स्क्वायर, तो यार रिजल्टेंट फोर्स तुम्हारा, रिजल्टेंट जो फोर्स आएगा under root of one plus S square by, बाहर आ गया ना, रूट रूट हट गया। ये छोटा सवाल था, एडवांस में पूछा था। सवाल नंबर फिफ्टीन अच्छा सवाल है, ठीक है, और इस प्रोफाइल के कई सारे सवाल तीनों में पूछे जा चुके हैं, JEE mains advance and in NEET as well, ठीक है। तो अच्छा सवाल है, ध्यान सुनना, पेशेंस समझना। Three identical cars A and B and C, तीन आइडेंटिकल कार्स हैं, कार्स आइडेंटिकल हैं मतलब उनका क्या सेम है, शक्ल सेम है, शक्ल नहीं सेम है रे <laughs> ठीक है। आइडेंटिकल मतलब ऐसा नहीं कि शक्ल एक जैसी है, मास सेम है। आइडेंटिकल मतलब किसके कंटेक्स्ट में बात हो रही है, मास के कंटेक्स्ट में। तो यार अपने को गिवन है तीनों जो कार्स हैं ना, उन तीनों का मास बराबर है। ये जो तीन कार्स हैं ये तीन डिफरेंट डिफरेंट ब्रिजेस के ऊपर से क्रॉस कर रहे हैं। जो कार ए है it is going on a horizontal bridge, okay. तो यार ए पास कर रहा है मान ले किसी स्पीड we से, ठीक है, हॉरिजॉन्टल ब्रिज है। B on a bridge convex upwards, इसका मतलब क्या हुआ, कॉन्वेक्स अपवर्ड्स, आवाज नहीं आई, बोल। अच्छा, कॉन्वेक्स और कॉन्केव सरफेसेस क्या तुम लोग समझते हो, डू यू अंडरस्टैंड? कॉन्वेक्स क्या होता है, कॉन्केव क्या होता है? देख, अगले साल जब तुम लोग ट्वेल्थ में पहुंचोगे तो ट्वेल्थ की फिजिक्स में एक बड़ा मज़ेदार यूनिट है जिसको हम बोलते हैं ऑप्टिक्स, जिसकी दो ब्रांचेस हैं, geometrical optics and ray optics, जिसको बोलता है ray optics and wave optics. मज़ेदार है ना, अमेजिंग टॉपिक, ठीक है, उसमें डिटेल में पढ़ाऊंगा तुम लोगों को, ठीक है। अभी समझ लो ऐसा ही होता है, ये होता है यार कॉन्वेक्स और ये होता है, बेसिक आइडिया तो तुम लोगों को होगा, अ, तुम लोग अपने अपने नाइन्थ और टेंथ स्टैंडर्ड के है ना लेवल पे थोड़ा बहुत पढ़े होगे कि यार कॉन्वेक्स सरफेस होता है, कॉन्केव सरफेस होता है। ये, ये, ये जो पार्टी दिख रही है ना, this is called as convex, और ये जो पार्टी दिख रही है this is called as concave, ठीक है। कॉन्वेक्स मतलब ऐसा है और कॉन्केव मतलब ऐसा है। कैसा कैसा है ध्यान सुनना, इधर देख, अगर आप इस सरफेस को ऊपर से देखें, अंदर से मत देखना, अगर हम इसको बाहर से देखते हैं, ऊपर से देखते हैं, ठीक है, तो इट इज कॉन्वेक्स अपवर्ड्स। अंदर से देखेगा यही कॉन्केव हो जाएगा। अंदर से यार देखने का कोई सेंस नहीं है, गाड़ी तो बाहर जा रही ना, <laughs> गाड़ी यहाँ थोड़ी जा रही हो। डल रिस्पॉन्स, आवाज़ नहीं आई। अरे कार यहाँ चलाएगा कि यहाँ चलाएगा, नीचे थोड़ी चलाएगा, <laughs> है ना, ब्रिज के नीचे थोड़ी कार चलाते हैं रे, ब्रिज के ऊपर चलाएगा ना, <laughs> ठीक है। तो आप ऊपर से देख रहे हैं, दिस इज कॉन्वेक्स अपवर्ड्स, इसको बोला उसने कॉन्वेक्स अपवर्ड। तो कार जो बी है ये यार है ना ऐसे जा रहा है किसी वेलोसिटी से, और जो कार सी है it is moving on a bridge concave upwards, है ना। अब देखो कॉन्केव अपवर्ड्स क्या, तो यार कॉन्केव अपवर्ड्स मतलब ब्रिज ऐसा है, इधर से देख रहा है, अंदर से देख रहा है, ये, ये यहाँ से, यहाँ से, इट इज कॉन्केव, है ना। पहले आइडेंटिफाई करना सीख, पहचानना सीख, है ना। शक्ल पहचानते हो कौन सा यार कॉन्वेक्स है, कौन सा कॉन्केव है। इसको बाहर से देख रहा है, it will look like convex. इसको बाहर से देख रहा है, बाहर बाहर, ऑब्वियस ही बात है यार, कार जो है अंदर चल रही है ना, <laughs> यहाँ थोड़ी चलेगी, नीचे थोड़ी चलाएगा, ठीक है। ब्रिज के ऊपर चलाएँगे ना, ब्रिज के नीचे चलाते हो क्या, <laughs> समझ रहा है ना, है ना। तो इसको बाहर से देख रहा है, it will look like concave, ऐसा है। पहले बता डिफरेंस समझ में आ गया कॉन्वेक्स में और कॉन्केव में, कोई कंफ्यूजन नहीं है ना।
Yes, sir.
बाहर से देखेगा तो it will look like convex, है ना, ऐसा है ना, ऐसा है, इधर देख, फील कर, समझ है ना, ये देखिए ये, ये ऐसा ऐसा है ना, कॉन्वेक्स। और कॉन्केव यार ऐसा होता है ऐसा, अरे तो वैसे ही तो है रे, ये ऐसे बना दे, ये हो गया कॉन्केव लेंस, ऐसा है। अब इसमें यार आखिरी आखिरी में एक छोटे से कंडीशन के बना कि let F A F B F C be the normal forces. ये कौन सा फोर्स है? नॉर्मल फोर्स मतलब नॉर्मल रिएक्शन। नॉर्मल फोर्स मतलब इधर देख, जैसे मान ले इस बॉडी को मैंने सरफेस बैठा दिया है, तो ये सरफेस अपना परपेंडिकुलर डायरेक्शन बॉडी पे नॉर्मल रिएक्शन लगाएगा, उसी को बोलता है नॉर्मल फोर्स, क्योंकि वो हमेशा सरफेस से नॉर्मल लगता है, and therefore it is called as normal force. आवाज नहीं आई है ना, तो बोलो रे। तो नॉर्मल फोर्स मतलब नॉर्मल रिएक्शन है, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है कि यार नॉर्मल फोर्स मतलब ये कौन सा नया फोर्स आ गया।
Yes, sir.
नॉर्मल फोर्स मतलब नॉर्मल रिएक्शन है, the reaction which is normal is called as normal reaction, समझा ना, ऐसा है, ठीक है। अब यार इसमें एक छोटा सा डेटा है, नॉर्मल रिएक्शन है, कौन सा, किस पे, normal forces exerted by the car on the bridge. रुको रुको रुको, क्या बोला, normal reaction exerted by the car on the bridge. तो क्या यार ये उतना ही होगा जितना कि नॉर्मल रिएक्शन होगा exerted by the bridge on the car according to law of action reaction. आवाज नहीं आई।
Yes, sir.
Yes, sir.
अरे ऐसा हम थोड़ी बोलते हैं, ऐसा तो सर न्यूटन बोलते हैं, sir Isaac Newton, our late and great sir Newton. Newton साहब क्या कह के गए हैं To every action there is equal and opposite reaction. जितनी बेहतरीन पढ़ाई उतना बेहतरीन नंबर आना चाहिए टेस्ट में, आएगी नहीं? <laughs> तो वो रिफ्लेक्ट करता है यार एक्शन रिएक्शन, जैसे एक्शन वैसा रिएक्शन मिलेगा, ऐसा है। ध्रुव ने शानदार पढ़ाई की तो कितना बढ़िया है ना, उसको रैंक मिला आईआईटी में। तो वैसे ही तुम्हारे लिए, तुम जितनी मेहनत से पढ़ाई करोगे उतनी शानदार रैंक मिलेगी नीट में या फिर जेई में, ठीक है। तो देख यार, इसमें ध्यान रखें, मान ले कोई बॉडी है, एक ट्रैक बैठा है, बॉडी इस ट्रैक पे बैठा है, तो देख क्या ट्रैक जितना नॉर्मल रिएक्शन बॉडी पे लगाएगा, क्या उतना ही नॉर्मल रिएक्शन बॉडी लेकिन ट्रैक पे इधर लगाएगा? एक्शन रिएक्शन है। सरफेस ने बॉडी पे एक्शन किया in the form of normal reaction, उतना ही फोर्स बॉडी ने सरफेस पे लगाया exactly in the opposite direction. ये एक्शन है, ये उसका रिएक्शन। तो यार उससे फर्क नहीं पड़ता, कंफ्यूज मत हो तुम लोग कि यार चाहे फोर्स पूछे exerted by the bridge on the car, चाहे पूछे force exerted by the car on the bridge, है ना। तो देखो चाहे पूछे normal reaction by the car on the bridge, चाहे पूछे normal reaction by the bridge on the car, उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो यार मैं मान लेता हूँ कि ये जो ब्रिज है इस पे है ना नॉर्मल रिएक्शन एफ ए लगा रहा है, तो सरफेस यार अपना परपेंडिकुलर डायरेक्शन में नॉर्मल रिएक्शन लगाता है, किसी को कोई दिक्कत नहीं। ये सरफेस यार अपना परपेंडिकुलर डायरेक्शन में इस डायरेक्शन नॉर्मल रिएक्शन लगाएगा। क्या ये सरफेस अपने परपेंडिकुलर, पहले बता, क्या तीनों केस में नॉर्मल रिएक्शन की डायरेक्शन समझ में आ गई? ये सुनो, यहाँ तो कोई दिक्कत ही नहीं है, सरफेस अपना परपेंडिकुलर डायरेक्शन नॉर्मल रिएक्शन लगा रहा है।
Yes sir.
ये देख यहाँ पे सरफेस ऐसा है, सरफेस मतलब टेंजेंट, इधर देख ये सरफेस है, सरफेस का नॉर्मल ये होगा, ठीक है। और यहाँ पे देख ये टेंजेंट है, ये सरफेस है, ये अपना perpendicular in the direction normal reaction लगा रहा है, समझा ना। अब चाहे पूछे normal reaction by the bridge on the car, चाहे पूछे by the car on the bridge, magnitude बराबर होंगे, सिर्फ डायरेक्शन अपोजिट होंगे, as you can see here. जितना नॉर्मल रिएक्शन ब्रिज कार पर लगा रहा है उतना ही कार ब्रिज पर लगा रहा है। अरे मैग्नीट्यूड सेम है ना रे, डायरेक्शन अपोजिट है, क्लियर है। तो let's start with the first case. Car A से हम लोग जर्नी शुरू करते हैं। देख कार ए अगर तुम लोग थोड़ा ध्यान से देखो तो यार इसमें कोई भी CIRCULAR MOTION का चक्कर नहीं है। अरे CIRCULAR MOTION है ही नहीं, वो तो यार स्ट्रेट ट्रैक पे जा रहा है, आवाज नहीं आई। सर्कल में ये दोनों घूम रहे हैं, यहाँ पे CIRCULAR MOTION के फंडे लगेंगे। फंडा क्लियर करे यार, रट्टा नहीं मारना है अपने को कि यार दो चार एक क्वेश्चन रट के बैठ गए ना। फंडा क्लियर, स्ट्रॉन्ग, सॉलिड, ठीक है, रॉक स्टडी, ठीक है, समझ आ रहा ना। तो देख क्या है यहाँ पे यार, ये, ये, ये सर्कल बन रहा है, this is a part of circle, this is a part of circle as well, but this is not a part of circle. ये तो यार सीधा सीधा स्ट्रेट ट्रैक है। तो यहाँ पे यार कोई सेंट्रीपिटल फोर्स का फंडा नहीं चलेगा। अरे सेंट्रीपिटल फोर्स सर्कल में लगाएगा या कहीं भी लगा देगा, स्ट्रेट लाइन में थोड़ी लगेंगे सर्कल के फंडे, है ना। तो देखो यहाँ पे यार हम वो वाला कंसेप्ट यूज़ करेंगे, जैसे तुम लोगों को संडे की क्लास में बताया, इन केस ऑफ जब हम लोग, अ, बैंकिंग ऑफ ट्रैक्स पढ़ रहे थे या in case of conical pendulum पढ़ रहे थे, याद आ रहा है? जब हमने ट्रैक्स की बैंकिंग देखी थी तो वहाँ पे व्हीकल का मोशन कैसा था, हॉरिजॉन्टल में, तो क्या वर्टिकल डायरेक्शन में कोई मोशन नहीं था? तो क्या वर्टिकल डायरेक्शन में हमने नेट फोर्स जीरो लिया था? क्या सारे फोर्स बैलेंस कराए थे? और वैसे ही तुम लोग याद कर पाओ कोनिकल पेंडुलम में, इधर देख, कोनिकल पेंडुलम में भी पार्टिकल का मोशन कैसा, हॉरिजॉन्टल में, क्या वर्टिकल में कोई मोशन था? नहीं। तो वर्टिकल नेट फोर्स कितना, जीरो, वर्टिकल में सारे फोर्सेस बैलेंस रहे थे। सेम फंडा यहाँ पे लगने वाला है। यहाँ पे ध्यान से देखें, क्या कार का जो भी मोशन है वो तो हॉरिजॉन्टल का है यार, वर्टिकल में थोड़ी कोई मोशन है। ध्यान से देखो, क्या कार का तुम्हें यहाँ पे वर्टिकल में कोई मोशन दिख रहा है? कार यार वर्टिकल में ऐसे ऐसे थोड़ी घूम रही है, कार तो चुपचाप सेट ट्रैक पे जा रहा है इस तरह से। तो ध्यान रखें, एक से शुरू कर रहा हूँ, there is no motion of this car along vertical direction. समझ लो, बाद में छापना है ना, अच्छा सवाल है, अच्छा सवाल है, ध्यान समझें। किसी भी बॉडी का जिस डायरेक्शन में यार कोई मोशन नहीं होता है, उस डायरेक्शन में बॉडी पर लगने वाला नेट फोर्स जीरो होता है, सारे फोर्सेस बैलेंस होते हैं। ध्यान समझें, क्या यार वर्टिकल डायरेक्शन में कोई मोशन नहीं है, तो क्या वर्टिकल डायरेक्शन में सिस्टम पर लगने वाला नेट फोर्स जीरो होगा? क्या सारे के सारे फोर्सेस बैलेंस होंगे? ये सुनो, अब ध्यान से देखो, क्या वर्टिकल में दो ही फोर्सेस देख रहे हैं, एक कार का वेट होगा, कार का अपना मतलब पर्सनल वेट, और दूसरा या ट्रैक का नॉर्मल रिएक्शन है। आवाज़ नहीं आई, ये सुनो, क्लियर है? कार का जो वेट होगा एम जी डाउनवर्ड्स होगा, और दूसरा जो सरफेस है, जो ट्रैक है, जो ब्रिज है, उसका नॉर्मल रिएक्शन होगा। वर्टिकल में कोई मोशन नहीं है, there is no motion along vertical direction, तो वर्टिकल नेट फोर्स जीरो करा दे, फोर्सेस बैलेंस करा दे। तो क्या कार ए के लिए इक्वेशन तुम लोगों का क्लियर है? आवाज़ नहीं आई। जब ये फोर्स ये फोर्स इक्वल होगा एंड मैग्नीट्यूड अपोजिट होगा इन डायरेक्शन, तभी तो वर्टिकल नेट फोर्स जीरो होगा, तभी तो वर्टिकल डायरेक्शन में कार का कोई मोशन नहीं हो पाएगा, जो भी मोशन होगा चुपचाप हॉरिजॉन्टल प्लेन में होगा। समझ आ गया? अब यार इसमें एक छोटा सा और पॉइंट तुम्हें दिया हुआ है, तुम लोग अगर नोटिस कर पा रहे हो, उसने एक छोटा सा और पॉइंट आखिरी आखिरी में दिया हुआ है कि नॉर्मल रिएक्शन वो कहाँ पे ले रहा है, when they are at middle of the bridge. इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, पूरा हॉरिजॉन्टल ब्रिज है, <clears throat> कोई फाइट नहीं है। यहाँ पे यार फर्क पड़ेगा, कार अगर इस पॉइंट पे होगा तो ट्रैक का नॉर्मल रिएक्शन अलग हो जाएगा, थोड़ा सा थीटा एंगल पे आ गया यहाँ पे होगा तो अलग हो जाएगा, इसलिए उसने स्पेसिफाई कर दिया है, समझ पा रहे हो? इसलिए उसने क्या स्पेसिफाई किया कि यार नॉर्मल रिएक्शन आप तब निकालना when it is at middle of bridge. ये यार लाइन ऑफ सिमेट्री है, है ना, ब्रिज के मिड पे है, मिडिल में है, इधर या इधर नहीं है, क्योंकि इधर इधर करेगा तो फिर एन की वैल्यू चेंज होगी। ठीक है, वो भी तुम लोगों को फील करा दूँगा कैसे कैसे निकाल सकते हैं, ठीक है, अभी समझें। ऐसे यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे तुम्हें डील करना है यार, ब्रिज के बिल्कुल मिड में है, ज्योमेट्रिकल सेंटर पे है, इसके इधर होगा तो यार है ना थीटा एंगल पे होगा, थीटा एंगल इधर होगा तो फिर चेंज कर जाएगा नॉर्मल रिएक्शन। इसलिए उसने क्लैरिफाई कर दिया है कि नॉर्मल रिएक्शन आप तब निकालना है जब कार है ना ब्रिज के मिड पे है। तो देखो यहाँ पे आसान है रे, है ना। जैसे बी के लिए तुम्हें इक्वेशन लिखनी है तो यार वो तो सीधा सीधा सर्कल है, कोई दिक्कत है नहीं। नेट फोर्स देख toward centre of circle equate करा दे विद द सेंट्रिपेटल फोर्स। यहाँ पे ध्यान से देखें, क्या कार पे ये दो फोर्सेस दिख रहे हैं, एक तो कार का वेट हो गया वर्टिकल डाउनवर्ड डायरेक्शन में, दूसरा ट्रैक का नॉर्मल डायरेक्शन हो गया ऊपर की तरफ। और ध्यान से देख, क्या इस, अ, यू नो सर्कल का जो सेंटर है यार वो नीचे की तरफ दिख रहा है? ये सुनो, ये जो पाथ है ना, उस पाथ का जो सेंटर है वो नीचे की तरफ दिख रहा है। तो अप्रोच क्या है यार, बॉडी सर्कल में तभी घूमती है जब बॉडी पे कोई ना कोई फोर्स लगे टुवर्ड सेंटर ऑफ सर्कल, वही फोर्स बॉडी को नेसेसरी सेंट्रिपेटल फोर्स प्रोवाइड कराए। तो यहाँ पे ध्यान दें, एम जी लग रहा है toward centre, normal reaction away from centre, तो क्या यार not net force toward centre हो जाएगा M G minus normal reaction, और यही क्या यहाँ पे कार को नेसेसरी सेंट्रिपेटल फोर्स देगा। इक्वेशन लिख रहा हूँ, दिमाग लगा इधर देख, इक्वेशन, इक्वेशन यार कैसे लिखी गई ये, इस पे बस दिमाग लगाना है, ठीक है, रट्टा नहीं मारना भाई। मैंने क्यों ऐसी इक्वेशन लिखी, ये इक्वेशन चमकी, एम जी लगा टूवर्ड सेंटर, एफ लगा अवे फ्रॉम सेंटर, तो नेट फोर्स टूवर्ड सेंटर देख इक्वेट करा विद सेंट्रिपेटल फोर्स, दैट्स इट। तो M G minus normal reaction, M G minus F, यही यहाँ पे सेंट्रिपेटल फोर्स देगा। और यार M V square by R में वी हमेशा सेम रहेगा जितना यहाँ पे है ना उसने दिया हुआ है कि जो कार है सेम कार है, मतलब कार का मास बराबर है और जो कार है तीनों ब्रिजेस पे सेम स्पीड से जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो देखो यहाँ से एफ बी कितना निकल आएगा, समझ लो बाद में छापना। इसका यार रेडियस मैं आर मान, मान लेता हूँ, है ना, इस सर्कल का रेडियस कुछ मैंने आर वन मान लिया, कितना मान लिया, तो ये इधर जाएगा पॉजिटिव हो जाएगा, ये पार्टी इधर जाएगी नेगेटिव हो जाएगी। अब आ जाओ सी पे, ठीक है। तो सब लोग थोड़ा सा ध्यान दें भाई, इस कार पे यहाँ पे दो ही फोर्सेस लग रहे हैं, कौन कौन से, कार का वेट लग रहा है एमजी डाउनवर्ड्स, और ये देखिए ये ट्रैक है, ट्रैक अपने perpendicular direction in this direction normal direction लगा रहा है। अब यार ये मोशन सर्कल है, और ध्यान से देखो क्या यार इस सर्कल का जो सेंटर है तुम लोगों को ऊपर यहाँ कहीं दिख रहा है, उल्टा है रे, इसके सर्कल का सेंटर नीचे था तो हमने नेट फोर्स नीचे देखा था, ये उल्टा हो गया, इसके सर्कल का सेंटर ऊपर है, तो यार नेट फोर्स देख ले टुवर्ड सेंटर, इक्वेट करा सेंट्रीपिटल फोर्स से, ये फंडा है।
Yes.
तो यहाँ पे नेट फोर्स हुआ सेंटर क्या मैं लिखूंगा, एफ माइनस एम जी होगा, और इसको बराबर कराऊंगा M V square by R से।
Yes, sir.
तो फंडा क्लियर करे यार, रट्टा नहीं मारना है कि कब एम जी माइनस एन को इक्वेट कराएगा, कब N minus M G, concept बिल्कुल क्लियर है ना, कंसेप्ट के पीछे भागना है, ठीक है, ऐसा है। तो यहाँ पे थोड़ा ध्यान से देखें, क्या इक्वेशन तुम लोगों को ये चमकी,
Yes, sir.
नेट फोर्स हुआ सेंटर, भाई इधर से एफ लग रहा है, इधर से एम जी लग रहा है, नेट फोर्स इधर कितना हो गया दस माइनस दस, यही यहाँ पे कार को सेंट्रीपिटल फोर्स देगा M V square by R, ठीक है। तो यहाँ से एफ सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, Is it clear? Are मैं मान लेता हूँ, है ना, मान ले सर्कल का रेडियस आर टू एफ से वैसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। This is not going to affect the answer of this problem. इसको उधर ले गया ना, पॉजिटिव हो जाएगा। अब आसानी से यार इन तीनों नॉर्मल रिएक्शन को आप कंपेयर कर सकते हैं। देख अब ध्यान से देखें तो यार एफ सी की जो वैल्यू है, देख एम जी का जो फैक्टर है यार वो तीनों में कॉमन तुम्हें दिख रहा है, है ना, ठीक है। कैसे कंपेयर कर रहे हैं ध्यान सुनना। तो यार एफ सी में एम जी में कुछ क्वांटिटी जोड़ रहा है, ठीक है, एफ ए सिर्फ एम जी है, अच्छा एफ बी में एम जी से कुछ क्वांटिटी घटा रहा है, तो क्या पक्की बात है दोस्त एफ सी इज मैक्स, और क्या उसके बाद नंबर आएगा एफ ए का, और क्या सबसे छोटा हो जाएगा एफ बी?
Yes.
ये सुनो।
Yes, sir.
तो if you want to write down, uh, you know decreasing order of normal reaction exerted by different different tracks on three different different cars, तो यार वो जो डिक्रीजिंग ऑर्डर होगा ना वो, अ, ये रहा तुम्हारे सामने। सबसे बड़ा फोर्स कौन? एफ सी, उसके बाद नंबर कौन, क्योंकि एम जी है ना, और ये तो यार एम जी से भी छोटा पड़ गया इसलिए सबसे छोटा होगा। तो मैं वैसे मैक्सिमम मिनिमम पूछ रहा है, तो यार F C is maximum out of these three forces और एफ बी इज लीस्ट। अच्छा सवाल है। सो, आज की जर्नी हम लोग यहीं पे वाइंड अप करते हैं। तब तक पढ़ाई करते रहें। ऑल द वेरी बेस्ट।